ओ मेरी श्वास श्वास पे तेरा, श्वास श्वास पे तेरा है नाम मुरली वाले, मुझे चरणों से लगा ले मेरे श्याम मुरली वाले, मुझे चरणों से लगा ले मेरे श्याम मुरली वाले, मुझे चरणों से लगा ले मेरे श्याम मुरली वाले। पतझड़ है मेरा जीवन बन के बहार आजा, पतझड़ है मेरा जीवन बन के बहार आजा, सुन ले पुकार कान्हा बस एक बार आजा, सुन ले पुकार कान्हा बस एक बार आजा। बेचैन मन के तुम ही, बेचैन मन के तुम ही आराम मुरली वाले, मुझे चरणों से लगा ले मेरे श्याम मुरली वाले, मुझे चरणों से लगा ले मेरे श्याम मुरली वाले। आइए महाराज जी का सभी स्वागत करेंगे। हाँ वंदन है गुरुदेव, अभिनंदन है गुरुदेव, स्वागत है गुरुदेव आपका, स्वागत है गुरुदेव, स्वागत है गुरुदेव आपका, स्वागत है गुरुदेव। हो वंदन है गुरुदेव, अभिनंदन है गुरुदेव, स्वागत है गुरुदेव आपका, स्वागत है गुरुदेव, स्वागत है गुरुदेव आपका, स्वागत है गुरुदेव आपका, स्वागत है गुरुदेव आपका, स्वागत है गुरुदेव। बोलिए वृंदावन बिहारी लाल की जय।
ओम हरि ओम ओम पुराण पुरुषोत्तमाय नमः। ओम श्री गुरु चरणकमलेभ्यो नमः। चंद्रमा मनसो जातस्य क्षोः सूर्यो अजायत श्रोत्रादुपायुस्य पराणस्य मुखादग्निरजायत। बोलो वृंदावन बिहारी लाल की जय।
श्री भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती। श्री भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती।
भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती।
ये अमर ग्रंथ ये मुक्ति पंच, ये पंचम वेद निराला, नव ज्योति जगाने वाला।
हरि नाम यही हरि ध्यान यही,
जग के मंगल की आरती, पापियों को पाप से है तारती।
भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती।
ये शांति गीत पावन पुनीत, पापों को मिटाने वाला, हरि दर्श कराने वाला।
ये सुख करनी ये दुख हरनी,
श्री मधुसूदन की आरती, पापियों को पाप से है तारती।
भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती।
ये मधुर बोल जग पंथ खोल, सन्मार्ग दिखाने वाला, बिगड़ी को बनाने वाला।
श्री राम यही घनश्याम यही,
प्रभु के महिमा की आरती,
पापियों को पाप से है तारती। श्री भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेन्द्रहार, सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। भवं भवानी सहितं नमामि। भवं भवानी सहितं नमामि।
ओम जलील शीतलीकरणं पुष्पदेवादिवन्धनम् आरोग्यार्थयात्मा विवन्धनं मन्त्रपुष्पाञ्जलि। ओम जग्नेन जग्नमय जन्मदेवास्तानि धर्माणि विधमान्यासन्ना ते हलाकं महिमानः सचन्द्रपूर्वे शान्त्याः सन्ति देवाः। ओम नाना सुगन्धि पुष्पाणि यथा कालोद्भवानि चा पुष्पाञ्जलिर्मया दत्तो गृहाण परमेश्वर। पुराण पुरुषोत्तमाय नमः। मंत्र पुष्पांजलिं समर्पयामि। बोलो वृंदावन बिहारी लाल की जय, सदगुरुदेव भगवान की जय।
श्री राधे। सभी लोग विराजमान हो जाएंगे। पूज्य सदगुरुदेव भगवान आसन ग्रहण कर चुके हैं, आप लोग भी विराजमान हो जाएं। एक बार दोनों हाथ उठाकर बड़ी भाव से मेरे साथ बोलेंगे राधे
राधे श्याम।
पूज्य सदगुरुदेव भगवान व्यासपीठ की दिव्य शोभा को बढ़ा रहे हैं, महका रहे हैं। एक बार जोरदार तालियों के साथ में अभिवादन करेंगे गुरुदेव भगवान का। बड़ी सुंदर प्यारी आभा के साथ में आज तृतीय दिवस की बड़ी सुंदर पावन कथा का श्रवणपान हमको और आपको कराएंगे। आइए, हम जैसे तन से यहाँ बैठे वैसे प्रयास रहे कि मन से भी बैठे और संपूर्ण कथा का अमृत लाभ प्राप्त करते हुए अपने जीवन को बदलने का प्रयास करें। एकमात्र इस पावन कार्यक्रम का, पावन भगवती ज्ञान गंगा के इस यज्ञ का एकमात्र उद्देश्य यही है कि जितने भी हमारे बंदी भाई हैं वो सब अपने जीवन में बदलाव लाएं, ठाकुर जी के प्रति उनके हृदय में आस्था हो और उनकी मनोदशा बदले और बाहर जाकर के सामान्य जीवन जिएं, एक दूसरे की सेवा करें, अच्छा जीवन जिएं। यही प्रयास हमारे सदगुरु भगवान और श्री आदरणीय जो यजमान इस कार्यक्रम के राकेश जी भांगरे सुपरिटेंडेंट कर रहे हैं। एक बार जोरदार तालियां इनके लिए, पूज्य सदगुरुदेव भगवान के लिए। इतना सुंदर प्रयास है आप सबके लिए। और ये दिव्य आयोजन यहाँ सेंट्रल जेल भोपाल की पावन धरा से Sanskar TV चैनल के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से पूरी दुनिया में लगातार प्रसारित हो रहा है। आइए, मैं चाहूंगा कि जिस उद्देश्य से यह कार्यक्रम हो रहा है वह उद्देश्य यहाँ पूरा हो और आप सबके जीवन में बदलाव हो। निरंतर सेवाएं सीधा वृंदावन की पावन धरा पर चल रही हैं। बड़ी पावन सुंदर सेवाएं, चाहे वो माओ की सेवा हो, अन्य क्षेत्र की सेवा हो, संत सेवा हो, गौरी गोपाल रसोई की सेवा हो, हजारों भक्त जरूरतमंद लोगों को भोजन प्रसादी की सेवा हो अथवा गौमाताओं की सेवा हो, जिस भी सेवा की बात करेंगे और आप देखेंगे जब आप बाहर जाएंगे अथवा यहाँ टीवी लगी है आपके बैरिंग में तो आप देखते होंगे बड़ी बड़ी सुंदर पावन सेवाएं सदगुरुदेव भगवान कर रहे हैं। उन दीन दुखी असहाय लोगों का सहारा बन रहे हैं जिनको सताने वाले, ठुकराने वाले कोई और नहीं, उनकी सगी औलाद, वो सगा खून जिन्होंने वृद्धावस्था में सहारा देने की बजाय इनसे अपना हाथ छुड़ाया और दर दर की ठोकर खाने को मजबूर कर दिया। धन्य है सदगुरुदेव भगवान जो ऐसी माओ का सहारा बने हुए हैं। एक बार जोरदार तालियां पूज्य सदगुरुदेव भगवान के लिए, जिनके माध्यम से 275 माओ की आज लगातार सेवा हो रही है। हर छोटी से छोटी जरूरत का ख्याल वहां रखा जाता है। आप सबका सहयोग इन माओ के लिए पहुंचता है, तब कहीं जाकर के इतनी सुंदर सेवा हो पाती है। आइए, मैं चाहूंगा जो Sanskar TV चैनल के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से अथवा जो यहाँ बैठे हैं मेरे भाई बहन सुन पा रहे हैं, इन पावन सेवाओं के दर्शन कर पा रहे हैं, मैं चाहूंगा कि आप भी इन पावन सेवाओं से अपने आप को जोड़ें। ईश्वर ने जिस लायक आपको बनाया है उतना ही सही, लेकिन आप अगर इन माओ के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाएंगे तो जरूरत पड़ने पर ईश्वर भी आपके लिए हाथ आगे जरूर बढ़ाएंगे, आपका सहारा जरूर बनेंगे। मात्र 21,000 रुपए के योगदान से आप एक मां का सहारा बन जाएंगे और जीवन भर के लिए आप पुण्य से अपने आप को जोड़ लेंगे। इसी के साथ में माओ की सेवा के साथ में यहाँ भोजन प्रसादी इन माओ की जो 275 माएँ रहती हैं उनकी आप कर सकते हैं। आप संपूर्ण 275 माओ के लिए एक माह के लिए कर सकते हैं अगर आप एक माह के लायक हैं। संत सेवा यहाँ चल रही है गौरी गोपाल अन्न क्षेत्र के माध्यम से। हजारों संत हर रोज यहाँ प्रसादी लेकर के जाते हैं। आप भी एक दिन की सेवा का कार्य ले सकते हैं और अपने आप को जोड़ सकते हैं। मात्र 11,000 रुपए के योगदान से एक दिन की संपूर्ण सेवा संत सेवा आप अपने हाथों से करते हुए पुण्य के भागीदार बन जाएंगे और आप अपने आप को जोड़ेंगे संत सेवा से। आप ये नहीं करवा पा रहे कोई बात नहीं, आप किसी 100 संत के लिए, 51 संत के लिए, 10 संत के लिए, अगर ये भी नहीं हो पा रहा है तो कम से कम एक संत के लिए भरपेट भोजन के लिए अपने योगदान के हाथ आगे आप बढ़ा ही सकते हैं। इसी के साथ में बड़ी पावन सुंदर गौरी गोपाल रसोई श्रीधाम वृंदावन में अग्रसर है, निरंतर चल रही है। जब आप श्रीधाम वृंदावन आएंगे तो आप देखेंगे कि जितना बताया आज जा रहा है, दिखाया जा रहा है, उससे कहीं ज्यादा सेवा का कार्य वहां हो रहा है और हर दिन लगभग 30 से 40 हजार लोगों को भरपेट निःशुल्क भोजन वहां प्राप्त होता है। एक बार जोरदार तालियां सदगुरुदेव भगवान के लिए, इस पावन दिव्यतम रसोई के लिए, जहां से हजारों लोगों को भरपेट भोजन मिल रहा है, ठाकुर जी से जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त हो पा रहा है। इस पावन रसोई के कार्य के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बात मैं बताना चाहूंगा, इतने सुंदर और विशाल कार्य किसी एक सामान्य व्यक्ति के लिए नहीं है कि वह इतना सामर्थ्य नहीं रख सकता कि इतनी सेवाओं को कोई अकेला कर सके। ये सब सेवाएं तो आप सबके सहयोग और प्यार के माध्यम से चलती हैं। जब आपका सहयोग और प्यार वहां तक पहुंचता है तब कहीं जाकर के हजारों लोगों को वहां से लाभ प्राप्त हो पाता है। ऐसे में मैं चाहूंगा कि एक दिन की सेवा क्यों ना आपके हाथों से भी हो जाए। जब इतना सुंदर कार्य हो ही रहा है तो एक दिन की सेवा आप भी अपने नाम से, अपने बच्चों के नाम से कर लें, वो भी मात्र 31,000 रुपए के छोटे से योगदान से। इसी के साथ में अन्यत्र और भी सेवाएं श्रीधाम वृंदावन में चल रही हैं जिनसे आप जुड़कर पुण्य की प्राप्ति कर सकते हैं। आइए आज भी इन्हीं पावन सेवाओं के लिए किन्हीं दानवीर महापुरुषों ने अपने योगदान के हाथ आगे बढ़ाए। नाम सुनेंगे ऐसे दानवीर महापुरुषों के जिन्होंने केवल अपना नाम ही अमर नहीं किया है बल्कि पुण्यों से अपने आप को जोड़ा है, पूरे परिवार को जोड़ा है। आज की श्रेणी में आदरणीय श्रीमती भंवरी देवी जी, श्री आदरणीय श्री रामनिवास जी गोयल आपकी पुण्य स्मृति में एक कमरा मां के लिए बनवाया गया है। अजमेर राजस्थान से आप जुड़ रहे हैं, यानी कि 5 लाख रुपए का योगदान दे रहे हैं। एक बार जोरदार तालियां हो जाएं भंवरी देवी जी के लिए, श्री रामनिवास जी गोयल के लिए, जिनकी पुण्य स्मृति में उनके परिवार के द्वारा सुंदर सा एक कक्ष माओ के लिए बनवाया गया है, जहां माएँ रहेंगी और जीवन भर तक पुण्य की प्राप्ति आपको होती रहेगी। इसी श्रेणी में परमेश्वर लाल जी मित्तल आप गायत्री देवी शादी की सालगिरह के उपलक्ष्य में नेपाल से 32,000 रुपए का योगदान आप दे रहे हैं, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी श्रेणी में प्रभुलाल जी पुरोहित आप जोधपुर राजस्थान से 30,000 रुपए, आयुष गोयल जी दिल्ली से आप 31,000 रुपए, सज्जन देवी गोपाल आप गोपीलाल जी मुंबई से 21,000 रुपए, शशि सिंह जी बरेली से आप 21,000 रुपए देते हुए एक माह का जीवन सहारा बने हैं। साथ ही अशोक कुमारी बंसल, ऋतु बंसल जयपुर से आप 21,000 रुपए, प्रेमलता जी गाजियाबाद से 11,000 रुपए, कैलाश रानी कपूर मुंबई से आप 11,000 रुपए दे रहे हैं, आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। कमला बाई जी खटीक आप बुधवारा से भोपाल से एक माह का जीवन सहारा बने हैं, 21,000 रुपए देते हुए आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। इसी श्रेणी में 31,000 रुपये एक दिन की संपूर्ण रसोई के लिए श्री प्रभु दयाल जी आप बल्लभगढ़ से प्रदान कर रहे हैं, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आनंद राव जी आप झारखंड से विशेष है, राकेश मिश्रा जी झारखंड से विशेष है, मदनलाल जी हरियाणा से विशेष है, श्री प्रभु दयाल जी आपने 31,000 रुपये बल्लभगढ़ से, जगदीश सिंह जी राजस्थान से विशेष है, संगीता जी धर्मपत्नी शरदचंद जी फरीदाबाद आप शादी की सालगिरह उपलक्ष्य में 11,000 रुपये का योगदान दे रहे हैं, आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। इसी श्रेणी में आनंदपुरी गोस्वामी राजस्थान से विशेष, हरिप्रसाद शर्मा जी राजस्थान से विशेष, श्री रोही हरिप्रतीक्षा यादव जी राजनांदगांव से विशेष, स्वर्गीय अखिलेश जी अग्रवाल के नाम से, स्वर्गीय अखिलेश जी के नाम से विशेष सहयोग के हाथ आगे बढ़ाए गए हैं, आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। इसी श्रेणी में आनंदपुरी गोस्वामी राजस्थान से विशेष है, साथ ही सौरभ अवस्थी विराज अवस्थी लखनऊ से आप 11,000 रुपए, जितेंद्र कुमार गुप्ता देहरादून से आप 20,000 रुपए, ज्ञानेश्वर प्रसाद जी पटना बिहार से 5100 रुपए, गीता देवी बिहार से, गायत्री देवी बिहार से, आशा जी बघेल आप जबलपुर से, सरमन जी राजपूत आप विशेष है, साथ ही केसर भाई जी राजू जी दमोह से, दुर्गावती देवी आप देवरिया से, धर्मशास्त्री जी आप नर्मदापुरम से 3,000 रुपए, मनीष गोयल जी आप कानपुर से और SS Mishra Mumbai से, शोभा जोशी इंदौर से, भूषण जी सेवादार जी 51 रुपए सादाबाद रोड राया से प्रदान कर रहे हैं। रतनलाल जी रत्तो भाई जी विशेष सहयोग के हाथ आगे बढ़ा रहे हैं, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी श्रेणी में संतोष जी अग्रवाल आप नागपुर से 3,000 रुपए, कुणाल जी स्वयं जी खंडवा से विशेष है और केवल नंद जी आप भी विशेष सहयोग के हाथ आगे बढ़ा रहे हैं। एक बार जोरदार तालियां संविधान वीर महापुरुषों के लिए जिन्होंने अपने योगदान के हाथ आगे बढ़ाए, पावन सेवाओं से जोड़ा है, इन्होंने पुण्य लाभ कमाया ही है। मैं चाहूंगा कि आप भी थोड़ा थोड़ा पुण्य कमाएं। जो लोग यहाँ बैठे हैं और जो लोग घर बैठे जुड़ रहे हैं उनके लिए, साथ ही भोपाल यहाँ सेंट्रल जेल में पावन कथा चल रही है, भोपाल के आसपास के क्षेत्र नगरवासियों से मेरा निवेदन रहेगा आप लोग घर बैठे ही sanskar TV चैनल के माध्यम से आप कथा से जुड़े रहें और आनंद लाभ प्राप्त करते हुए पावन सेवाओं से भी जुड़ने का आप अवसर प्राप्त करते रहें। आइए, निरंतर सेवाएं सीधा वृंदावन में चल रही हैं, जिन्हें इन सेवाओं से जुड़ना है उनके लिए काउंटर यहाँ भी लगा है। जो लोग घर बैठे हैं उनके लिए लगातार टीवी चैनल के माध्यम से खाता संख्या, फोन नंबर और QR code दिखाया जाता है ताकि वो लोग घर बैठे ही अपने योगदान के हाथ आगे बढ़ाते हुए अपने आप को जोड़ सकें। अब आइए चलेंगे आज की मधुरमय मंगल बेला की ओर। एक विशेष सूचना के साथ में भागवत जी के बड़े सुंदर पोथी पाठ सीधा वृंदावन में बैठ रहे हैं 7 मार्च से 13 मार्च, जिनसे जुड़ करके आप भी अपने परिवार की सुख शांति के लिए, अपने पितरों के कल्याण की मुक्ति के लिए भागवत जी का सुनहरा पाठ सीधा वृंदावन में बिठा सकते हैं। अब आइए चलेंगे एक बिना छड़ गवाए भी पावन कथा की ओर। एक बार पुनः दोनों हाथ उठाकर बड़े भाव से मेरे साथ बोलेंगे राधे राधे।
राधे श्याम।
हरि ओम। श्री गणेशाय नमः। श्री सरस्वत्यै नमः। श्री मातृपितृचरणकमलेभ्यो नमः। राधा कृष्णाभ्यां नमः। श्रीमते रामानुजाय नमः।
नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। लक्ष्मीनाथ समारंभां नाथयामुनिमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वंदे गुरु परंपराम्। जय जय श्री राधा रमण, जय जय नवल किशोर, जय गोपी चित चोर प्रभु, जय जय माखन चोर।
जय जय माखन चोर।
राधा मेरी मात है, पिता मेरे घनश्याम, इन दोनों के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम।
मेरा कोटि कोटि प्रणाम।
आए हो तो प्रेम से लो हरि का नाम, सब भक्तों को अनिरुद्ध की जय जय राधे श्याम।
जय जय राधे श्याम, जय जय राधे श्याम, जय जय सीताराम।
हो तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के। तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के, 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 लिपट जाऊं रज बन के। तेरे चरण, तेरे चरण, तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
जय हो, हरि बोल।
तेरे चरण कमल में श्याम, तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम लिपट जाऊं रज बन के।
ये भगवान से हमारी और आपकी प्रार्थना है कि प्रभु हमें अपने चरणों की धूल बना दो, ताकि हम धूल बनकर आपके चरणों से लिपट सकें। तो कितने लोग भगवान के श्री चरणों में लिपटना चाहते हैं? तो तालियों की। तेरे चरण कमल में श्याम, तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम लिपट जाऊं रज बन के।
लिपट जाऊं रज बन के, लिपट जाऊं रज बन के।
लिपट जाऊं रज बन के, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण, तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
जय हो, तेरे चरण कमल में श्याम लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम
लिपट जाऊं रज बन के। ओ तेरे चरण कमल में श्याम लिपट जाऊं रज बन के।
नित्य नित्य दर्शन पाऊं मैं तेरा,
नित्य नित्य दर्शन पाऊं मैं तेरा।
नित्य नित्य तेरा दर्शन पाऊं,
नित्य नित्य तेरा दर्शन पाऊं।
हरष हरस के हरि गुण गाऊं,
हरस हरस के हरि गुण गाऊं।
हरष हरस के हरि गुण गाऊं,
हरस हरस के हरि गुण गाऊं।
मेरी नस नस, नस नस बस जाओ श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
मेरी नस नस बस जाओ श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
मेरी नस नस बस जाओ श्याम, लिपट
जाऊं रज बन के। नस नस बस जाओ श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
छिन छिन तेरा सुमिरन होवे,
छिन छिन तेरा सुमिरन होवे।
पल पल तुझ पे अर्पण होवे,
पल पल तुझ पे अर्पण होवे।
छिन छिन तेरा सुमिरन होवे, पल पल तुझ पे अर्पण होवे, पल पल
तुझ पे अर्पण होवे।
हरि सब दिन, हरि सब दिन, हरि सब दिन आठों याम, लिपट जाऊं रज बन के। तेरे
चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम,
लिपट जाऊं रज बन के। तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम, लिपट जाऊं रज बन के,
लिपट जाऊं रज बन के, लिपट जाऊं रज बन के।
लिपट जाऊं रज बन के, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण, तेरे चरण, तेरे चरण कमल में श्याम लिपट जाऊं रज बन के।
जय हो, जय हो, तेरे चरण कमल में श्याम लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम
लिपट जाऊं रज बन के, तेरे चरण कमल में श्याम लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल
में श्याम लिपट जाऊं रज बन के, हाँ तेरे चरण कमल में श्याम लिपट जाऊं रज बन के,
लिपट जाऊं रज बन
के, लिपट जाऊं रज बन के, लिपट जाऊं रज बन के।
तेरे चरण कमल में श्याम लिपट जाऊं रज बन के। बोलिए भक्त वत्सल
भगवान की जय।
श्री कृष्ण कन्हैया लाल
की जय।
श्री वृंदावन धाम श्री गौरी गोपाल भगवान की जय जय श्री राम।
की जय। जय। राधे श्याम।
परम मंगलमय परात्पर अखिलेश्वर अखिल ब्रह्मांड नायक परात्पर परब्रह्म भगवान श्री कृष्ण की वांगमय प्रतिमूर्ति श्रीमद् भागवत महापुराण दूर दूर से आई हमारी माताएं बहनें श्रोतागण भक्तगण, Sanskar TV और यूट्यूब पर कथा का रसपान कर रहे सभी भक्तों को जय श्रीमन्नारायण, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। स्वागत है आप सभी भक्तों का आज की मंगलमयी अमृतमयी कथा में। भगवान की ये कथा मन को पवित्र करने वाली कथा है, जीवन को पवित्र करने वाली कथा है। इसलिए ये कथा हम सभी प्रेम पूर्वक सुने और भाव से इस पावन सी कथा का आनंद लें। प्रिय भक्तों, इस कथा में परीक्षित बनकर श्रीमान राकेश भांगरे जी, मैया श्रीमती रश्मि भांगरे जी जेल अधीक्षक और समस्त जेल विभाग भोपाल, पावन धरती भोपाल की जेल में सभी बंदी भाइयों के लिए, कैदी भाइयों के लिए, बहनों के लिए ये कथा का आयोजन रखा गया है कि बाहर के लोग तो कभी भी भागवत सुन सकते हैं, कहीं भी जाकर सुन सकते हैं, पर जेल के भीतर जिन्हें बीसों साल की सजा पड़ चुकी है उन्हें कौन कथा सुनाएगा। तो उन सबको कथा सुनाकर उनके मन को पवित्र करने के लिए भगवान ने ये दास को भेजा और भैया श्री राकेश भांगरे जी इस कार्य के निमित्त बने। इसलिए सभी हमारी बंदी भाईजन बहनें सब श्री राकेश भांगरे जी को खूब खूब आशीर्वाद दे रहे हैं सब लोग कि इनके माध्यम से सबको कथा श्रवण करने को मिली। आप कितने बंदी भाई लोग प्रसन्न हैं इस कथा से कि भैया श्री राकेश जी ने आपके लिए बहुत अच्छा कार्य किया। सबका आशीर्वाद आपको मिल रहा है, सबकी दुआएं। और देखिए, केवल कैदी बंदी भाई लोग नहीं, जेल में कथा हो रही है, पहली बार Sanskar TV के माध्यम से लोग घर में बैठ बैठ कर इस कथा को सुन रहे हैं। और इसी माध्यम से जितना स्टाफ यहाँ है, पूरा परिवार के साथ आप सभी लोग यहाँ भागवत की गंगा में डुबकी लगाने का आप सबको अवसर मिला, मौका मिला। लगभग यहाँ 4000 से अधिक बंदी भाई हैं और प्रेम पूर्वक सभी लोग कथा का रसपान कर रहे हैं। कल की कथा हम लोगों ने सुनी। राजा परीक्षित ने शुकदेव भगवान से पूछा कि हे गुरुदेव, जिसे 7 दिन में मरना हो उसे क्या करना चाहिए? 7 दिनों की जिंदगी है हमारी और आपकी। इन 7 दिनों में ही हम आते हैं, इन 7 दिनों में ही हम चले जाते हैं। 7 दिनों का ही जीवन है। इसलिए पता नहीं कौन सी घड़ी अंतिम घड़ी हो, कौन सी मुलाकात अंतिम मुलाकात हो। इसलिए अच्छे से रहा करो, प्रेम पूर्वक अपने रिश्तों को निभाया करो। पता नहीं कौन सी घड़ी अंतिम घड़ी हो। शुकदेव भगवान ने कहा, राजन, 7 दिनों का सबका जीवन है। आपकी जिंदगी कितने दिनों की है? सब लोग बोलेंगे, सभी लोग शांत रहेंगे और प्रेम पूर्वक सुनेंगे। हमारे भाई बंदी भाई लोग ध्यान देंगे और मेरे हर प्रश्न का उत्तर आप सब देंगे। बताओ, हम सबका जीवन कितने दिनों का है?
सोमवार से रविवार तक 7 दिन ही होते हैं, 8वां दिन किसी के लिए नहीं है। इन्हीं 7 दिनों में एक दिन हम आए हैं, इन्हीं 7 दिनों में से एक दिन हम चले जाएंगे। तो जीवन 7 दिन का है। हम सबकी जिंदगी बहुत थोड़ी सी है। पानी केरा बुदबुदा असमानुष की जात, देखत ही छिप जाएगा ज्यों तारा प्रभात। जैसे पानी में बुलबुला उठता है और उठते ही समाप्त हो जाता है, ऐसी ये जिंदगी हमें मिली है और कब चली जाए बुदबुदे की तरह, बुलबुले की तरह पता ही नहीं चलेगी। इसलिए जो घड़ियां हैं, जो समय ईश्वर ने दिया, उस समय का सदुपयोग कर लेना चाहिए। हाँ या ना? प्रसन्न रह लेना चाहिए, अपने जीवन का सदुपयोग कर लेना चाहिए, हर घड़ी को सुखमय बना लेना चाहिए। क्या करें जिसे जल्दी मरना है? सुखदेव भगवान बोले, वरीयाने सते प्रश्नः क्रतो लोकहितं नृप, आत्मवित्सम्मतः पुंसां श्रोतव्यादिषु यः परः। तुमने बड़ा उत्तम प्रश्न किया है, इसलिए श्वास श्वास में हरि भजो, वृथा श्वास मत खोय, ना जाने इस श्वास का आवन हो या न होय। अरे नैनों की खिड़की से तुझको पल पल मैं निहारूं, नैनों की खिड़की से तुझको पल पल मैं निहारूं, मन में बिठा लूं तेरी आरती उतारूं, और डाले रहूं तेरे चरणों में डेरा, यूं बीत जाए जीवन मेरा। हर श्वास में हो सुमिरन तेरा, यूं बीत जाए जीवन। हर श्वास का सदुपयोग करना चाहिए। आप लोग अपने समय को व्यर्थ में गवाते हैं। व्यर्थ की किसी की निंदा करेंगे, चुगली करेंगे, व्यर्थ की बातें करेंगे। व्यर्थ की बातें बकवास करके समय को ना गवाओ, बल्कि अपने समय का सदुपयोग करो। क्या उपयोग करें? बोले भगवान का चिंतन करो।
कामयाब हो जाओ, इसके लिए कुछ प्रयास करो, कुछ काम धंधा भी किया करो, कुछ बिजनेस व्यापार भी किया करो, कुछ अपने उत्थान के लिए भी कुछ सोचा करो, आप आगे बढ़ो, तरक्की करो, इसके लिए भी कुछ प्रयास करो। समय बच जाए तो 2 मिनट आंखें बंद करके उस परमपिता परमात्मा का स्मरण करो, ध्यान करो, जिसने आपको ये सुंदर सा मानव शरीर देकर एक अवसर दिया है। तो ज्यादा नहीं सोना। निद्रया ह्रियते नक्तम व्यवायेन च वा वयः दिवाचार्थे हया राजन कुटुंब भरणेन वा। कम सोइए। ज्यादा सोना अच्छा है कि कम सोना अच्छा है? मैया आप लोग तो दिन में भी सो जाती हो। उठ जाग मुसाफिर भोर भई, अब रैन कहाँ तू सोवत है। जो सोवत है वो खोवत है, जो जागत है वो पावत है। तो जागने वाला पाएगा, सोने वाला खोएगा, इसलिए जागो। अच्छा, आप लोग अभी सो रहे हैं कि जाग रहे हैं? जोर से, जाग रहे हैं कि सो रहे हैं? हाँ, जागा हुआ कौन है और सोया हुआ कौन है? जो लोग अपने मन को पैसे में, परिवार में, भोगों में लगाए हैं, जिनका मन अभी भी पैसे में लगा है, विषय भोगों में लगा है, जिनका मन अभी भी संसार में लगा है, वो सारे लोग सो रहे हैं मेरी माँ। और जिनका मन भगवान में लग गया वो जाग गए। मोह निशा सब सो बनिहारा, देखा हूं स्वप्न अनेक प्रकारा। सारे लोग सो रहे हैं। जागा हुआ किसे माने? जागा हुआ किसे मानना चाहिए? जिसका मन भगवान में लग गया। बुढ़ापे में आपका मन अभी भी पैसों में लगा है, विषय भोगों में लगा है, तो अभी आप जागे कहाँ हैं? अभी तो आप सो रहे हैं। जागा हुआ उसे मानिए जिसका मन भगवान में लग चुका, समाज की सेवा में लग चुका। स्वामी विवेकानंद जी जागे हुए थे, माता शबरी जागी हुई थी, रावण सो रहा था और विभीषण जाग रहे थे। बोलो हाँ, रावण सोया था इसलिए दूसरे की पत्नी पे नजर रखा। विभीषण जागे कि वो लंका में रह करके भी उन्होंने राम में मन लगाया। जिनका मन प्रभु में लग गया वो जागे हुए हैं, और जिनका मन अभी भी संसार में लगा है।
तो मैया जागो मेरी माँ, कब जागोगी आप? आप अभी भी एक एक घंटा चुगली करती हो, पड़ोसन की बुराई, उसकी बुराई, उसकी निंदा। क्या मिल जाता है आपको? या तो आप सोएंगी या तो आप चुगली करेंगी। हमारा पड़ोसी कैसा है हमें क्या करना। आप लोग ना पूरा पड़ोसियों के बारे में चर्चा करते हैं, आपका पड़ोसी कैसा, वो कैसा, वो सबका ठेका आपने ले रखा है। कौन कैसा है आपको क्या करना, आप कैसे हैं आपको अपने से मतलब होना चाहिए। बुरा जो देखन मैं चला, बुरा ना मिलिया कोय, जो दिल खोजा आपना हमसे बुरा ना कोय। सबसे बुरा कौन है बताओ? सबसे बुरा कौन? मैया आप पीली मैया बताओ, सबसे बुरा कौन? पड़ोसन आपकी? नहीं, कौन पड़ोसी बुरा है? फिर सास, जेठानी, ससुर, ननंद। हाँ, सबसे बुरी ननंद है। <laughs> आ जाती है चाहे जब देखो। <laughs> सबसे बुरा कौन? कौन मैया? ओ लाल पीली मैया बताओ सब लोग, सबसे बुरा कौन? मैया बताओ, पीली मैया। सबसे बुरे हैं हम। सबसे बुरा कौन? जोर से। सबसे बुरे हम। लेकिन हम लोग कभी अपनी बुराइयां नहीं देखते, हमेशा दूसरों की बुराइयां देखते। तुम बुरे, तुम बुरे, तुम बुरे। जब आप किसी को बुरा कहते हैं तो सामने वाले की तरफ एक उंगली होती है तो आपकी ओर ये तीन उंगली इशारा करती हैं कि यदि वो 1% बुरा है तो आप 3% बुरे हैं। इसलिए हम किसी की बुराइयां क्यों देखें? सुधार करना है तो खुद में सुधार कीजिए। वो लोग बहुत सुखी हैं जो अपने को देखते हैं, और वो लोग बहुत दुखी हैं जो केवल दूसरों को देखते हैं। सुखी होना है तो स्वयं को देखो, और दुखी होना है तो सबको देखो, है ना मैया? तो कम सोइए, ज्यादा से ज्यादा मन भगवान में लगाइए और सुनिए। तीन काम रोज करो। कौन कौन से? श्रोतव्यः, कथा सुनो। क्या करना चाहिए रोज? आप कितने लोग रोज कथा सुनते हैं?
हमारे बंदी भाई, कैदी भाई भी रोज सबके कमरों में टीवी लगी है, सारे लोग कथा सुनते हैं 1 बजे से 4 बजे तक, सारे लोग कथा सुनते हैं। कल हम सबके पास गए थे सबका दर्शन करने और सबके कमरों को देखा, सब कमरों में टीवी लगी है। सब लोग कथा भी सुनते हैं, सब लोग कीर्तन भी करते हैं। शाम को हम गए तो सब लोग आरती भी कर रहे थे, सारे बंदी भाई, अधिकांश लोग आरती कर रहे थे। यही आपके संस्कार हैं कि आप भले जेल में हैं, लेकिन जेल में होकर के भी आपने अपने धर्म, अपनी संस्कृति, अपने भगवान को नहीं छोड़ा। ये बहुत अच्छी बात। अपने संस्कारों को आपने नहीं छोड़ा। माना कि आपसे कुछ गलतियां हुई जिसका दंड आपको मिला, पर समाज को आपके माध्यम से यह मैसेज है कि गलतियां करो ही मत। गलतियां तब होती हैं जब हम दूसरों को देखते हैं, हम स्वयं को देखें तो गलतियां भी ना हो। इसलिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा सुनना चाहिए। क्या सुने? अच्छा, आप लोग सुनते ज्यादा हैं कि बोलते ज्यादा हैं? उत्तर दो। आप ज्यादा सुनते हैं कि ज्यादा बोलते हैं? सही बताओ। सास बोलती है तो आप सुनती हो कि आप भी बोलती हो? काव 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 आप भी चालू हो जाती हो। सास ने एक बोला तो बहू दो बोलती है, पति ने एक बोला तो पत्नी दो। हाँ या ना? थोड़ा सुना करो। अच्छा, ज्यादा सुनने वाला सुखी है कि ज्यादा बोलने वाला? सुखी कौन है? इसलिए भगवान ने सुनने के लिए कान दो दिए हैं और बोलने के लिए मुंह एक दिया है कि सुनो ज्यादा बोलो कम। जो सुखी होना चाहता है वो ज्यादा सुने। क्या सुने? मुन्नी बदनाम हुई, शीला की जवानी, हाँ ये ना सुने। क्या सुने? भगवान की कथा सुने, भगवान का कीर्तन सुने। सुनना तो बहुत कुछ है, एक सुनना है बुरा, एक सुनना है अच्छा। तो बुरा क्यों सुने? कानों का काम है सुनना, लेकिन आप ये निर्णय लीजिए कि आपको क्या सुनना। इसलिए रोज कथा सुना करिए।
हमारी मैया जी बता रही थी, रश्मि मैया जो कथा में परीक्षित बनी है, इन्होंने बताया कि हम रोज कथा सुनते हैं, भोजन बनाते हुए, घर का काम करते हुए। और ये जब पति पत्नी आपस में जब ये दूर दूर थे, अलग अलग थे स्ट्रगल के दौरान, तब इन्होंने जब आपस में बात करते थे तो भी भगवान की चर्चा ही करते थे ये आपस में बात भी। मतलब कितनी बढ़िया बात। भैया बता रहे थे कि हमने एक ही पिक्चर देखी है बस, उसके बाद मूवी नहीं देखी, पिक्चर नहीं देखी। पूरा समय भगवान की कथा में, कीर्तन में और अपना काम, अपना काम। वो लोग सुखी हैं जो अपना काम और अपने काम के बाद समय बचे तो परिवार का ध्यान, और परिवार से थोड़ा समय बचे तो भगवान का चिंतन। ये लोग सुखी हैं। अपना काम करो, अपने परिवार को समय दो, और परिवार से और अपने काम से समय बच जाए तो उस परमात्मा को आंख बंद करके धन्यवाद दो जिसने आपको ये परिवार और ये जीवन दिया है। वो लोग सुखी हैं, सिस्टम से चल रहे हैं। अब आप लोग ना यहां वहां ताक झांक करोगे तो परेशानी तो होगी। सादा जीवन, उच्च विचार। तो ज्यादा से ज्यादा सुनना है। क्या सुनना चाहिए मेरी मां? जोर से। बुराई, निंदा, चुगली, क्या सुने? इसलिए आप लोग अपने मोबाइल पर ना यूट्यूब पर aniruddhacharya डालना, आपके मोबाइल पर यह कथा आएगी। जो कथा इस भोपाल की धरती पर हो रही है, ये कथा आप अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। यूट्यूब पर aniruddhacharya टाइप करेंगे, चैनल खुल के आएगा, सब्सक्राइब कर लेना। काम करते हुए भगवान की कथा सुनना। आज इस परिवार में 1,33,81,778 लोग जुड़े हुए हैं। आप भी मोबाइल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। पूरी दुनिया का आध्यात्म जगत का सबसे बड़ा परिवार है ये। यूट्यूब पर 1,33,00,000 लोग जुड़े हैं। आप जुड़े क्या? आप जुड़े इस परिवार से? नहीं तो जुड़िएगा, बच्चों को जोड़िएगा। आपके बच्चे कथा से जुड़ेंगे तो संस्कारी बनेंगे। क्लबों में जाएंगे तो शराब पी के पड़े रहेंगे किसी गंदी नाली में। इसलिए संस्कार बच्चों को बुढ़ापे में नहीं, लड़कपन से, छोटी सी उम्र से कथा सुनाओ, अच्छी चीजें दिखाओ, कीर्तन करो, स्मरण करो। काम करते हुए भगवान की भक्ति क्या है? माला जपना ही भक्ति नहीं है, आरती उतारना ही भक्ति नहीं है। एक जगह बैठो और भगवान का स्मरण। अच्छा, मेरे बंदी भाई लोग बताएंगे, आप यहां जेल के भीतर हो, आप ये बताओ आपको अपने घर की याद आती है कि नहीं? किस किस को याद आती है? सबको याद आती है ना?
अपनी माँ की याद, अपनी पत्नी की याद, अपने पति की याद, अपने बच्चों की याद, सबको सबकी याद, जिसके पास जो है सबको सबकी याद आती है। अच्छा ये बताओ, जब आप खाते हैं उस समय याद आती है कि जब बिस्तर पर पड़ते हैं उस समय याद आती है कि चलते फिरते याद आती है? ज्यादा याद कब आती है? हाँ बताओ, मेरे भाई लोग बताएंगे, मेरी बहनें बताएंगी, ज्यादा याद कब आती है? देखो, यदि आप चाहो ना तो हर पल याद कर सकते हो, चलते हुए याद, खाते हुए याद, बिस्तर पर लेटे हुए याद, हर वक्त याद आ सकती है या नहीं? हाँ या ना? जैसे आप लोग अपने परिवार को हमेशा याद करते हैं, उसी तरह जैसे आप काम करते हुए, नहाते हुए, झाड़ू लगाते हुए, बिस्तर पर लेटे हुए, सारा काम करते हुए आप अपने परिवार को याद करते हैं, ऐसे आप लोग सारा काम करते हुए यदि भगवान को याद करने लग जाएं तो यही तो भक्ति है। बस परिवार की जगह भगवान को याद कर लें। अभी हम परिवार को याद करते हैं तो परिवार को याद करने से कुछ होना नहीं है, आप करते रहो याद, क्या होगा? इसलिए याद परिवार की नहीं, याद जगत की नहीं, याद जगन्नाथ की आनी चाहिए। अब जगत की यादों में ना खोया करो, जगन्नाथ की याद में खोया करो। मीराबाई किसकी यादों में खोई रहती हैं बताओ? जगत की यादों में या जगन्नाथ की यादों में? जगन्नाथ मतलब मेरे तो गिरधर गोपाल भगवान कृष्ण। तो मीरा किसकी यादों में खोई है? जोर से, जगत की या जगन्नाथ की? जोर से। और आप लोग किसकी यादों में खोए हैं? जगत की। अब जगत की यादों की जगह आपको जगन्नाथ की यादों में खो जाना है, बस यही भक्ति है। चाहे आप नहाए हो या बिना नहाए हो, बस आपको याद करना है भगवान को। कैसे? जैसे परिवार को याद करते हो, अपनी मां को याद करते हो, अपनी पत्नी को याद करते हो, अपने बच्चों को याद करते हो, ऐसी भगवान को याद करो मन से। शरीर आपका जेल के अंदर है, शरीर आपका कहीं भी है, पर मन आपका जगन्नाथ जी में होना चाहिए, मन वृंदावन में होना चाहिए, मन भगवान के चरणों में हो। मन ऐसा भाव बनाओ कि हम गिरिराज जी की परिक्रमा लगा रहे हैं, हम बिहारी जी का दर्शन कर रहे हैं, हम भगवान का दर्शन कर रहे हैं। ऐसा मन से, ऐसा लगे आपको कि आप मन से भगवान के पास हैं, आप मन से भगवान को भोग लगा रहे हैं, भगवान से बातें कर रहे हैं। देखो, भगवान के लिए ना शरीर नहीं चाहिए, आप दो हिस्से कर दो, एक होता है मन, एक होता है शरीर। शरीर है परिवार के लिए। आपके पत्नी को, आपके पति को, आपके बेटा बेटी, माँ बाप, इन सबको आपके शरीर की जरूरत पड़ती है। आपके परिवार को किसकी जरूरत है? जोर से, परिवार को किसकी जरूरत है? शरीर की। इस शरीर से आप कमा कमा कर लाते हैं, माँ बाप को देते हैं, परिवार को देते हैं, सब लोग खुश होते हैं। आप इस शरीर से कुछ ना कमाएं तो आपके अपने लोग ताने मारने लग जाएंगे, निठल्ला बैठा रहता, कुछ करता धरता नहीं है। तो संसार के लोगों को आपके शरीर की जरूरत है, हाँ या ना? आपकी पत्नी को, आपके पति को किसकी जरूरत है? जोर से, शरीर की जरूरत है। आपके मन की जरूरत किसको है? आपके पति को आपके मन की जरूरत है क्या? आपकी पत्नी को आपके मन की जरूरत है क्या? हाँ या ना? है या नहीं? सही बताओ। तो आपका मन खाली है कि नहीं? और आप लोग क्या कहती हो, महाराज जी मन बहुत भटकता है। मन इसलिए भटकता है क्योंकि खाली है, खाली दिमाग शैतान का। इसलिए मन को काम दो, काम दोगे तो भटकेगा नहीं। क्या काम दें? रोज जाओ मन से और जगन्नाथ जी के दर्शन करके आओ, रोज गिरिराज जी की परिक्रमा करके आओ, रोज वृंदावन की परिक्रमा, रोज गंगा नहा के आओ। मन को काम दो। मानसिक पूजा है ये। शरीर कहीं भी है पर मन परिक्रमा लगा रहा गिरिराज जी की। तो आपके परिवार को आपका तन चाहिए और भगवान को आपका, जोर से, इसलिए बंटवारा कर दो। सही सही बंटवारा कर दोगे तो महाभारत नहीं होगा। महाभारत इसलिए हुआ, सही बंटवारा नहीं हुआ पांडवों का, कौरवों का। ऐसे आप भी बंटवारा कर दो समय पर। तो आज से मन किसे देंगे? मैया, आपने अपना मन किसे दे रखा है? अपना दिल किसे दे रखा है? सही बताओ। पति से तो कह रही थी हम दिल आपको दे चुके हैं, हाँ नहीं? मैया आपने अपना दिल पति को दिया कि नहीं? नहीं, सही बात। अभी अभी दिया भगवान को कि पहले ही से दिया था? मैया आपने दिल किसे दिया? भगवान। पति को क्या? कुछ नहीं।
हमारा जो दिल है, आंखें कितनी हैं हमारी? दो। कान कितने हैं? हाथ कितने हैं? पांव कितने हैं? दिल कितने हैं? दिल कितने हैं? बंदी भाई बोलेंगे दिल कितने हैं? जब भगवान ने आंखें दो दी, कान दो दिए, पांव दो दिए, हाथ दो दिए, तो दिल एक क्यों? दिल एक इसलिए, दो आंखें भगवान ने क्यों दी? दो आंखें भगवान ने इसलिए दी कि एक आंख से परिवार को देखो, व्यापार को देखो, पर दूसरी आंख सदा भगवान के दर्शन के लिए बिल्कुल रिजर्व रहे। दो कान भगवान ने इसलिए दिए कि एक कान से परिवार की सुनो, व्यापार की सुनो, पर दूसरा कान भगवान की कथा के लिए बिल्कुल रिजर्व रहे। दो पांव इसलिए दिए कि एक पांव से परिवार के लिए चलो, व्यापार के लिए चलो, पर दूसरा पांव भगवान की कथा के लिए, वृंदावन के लिए दूसरा पांव तैयार रहे। दो हाथ इसलिए दिए कि एक हाथ परिवार के लिए, व्यापार के लिए, पर दूसरा हाथ सदा दान पुण्य समाज की सेवा के लिए तैयार रहे। पर सब कुछ दो, पर दिल, पर दिल, दिल जोर से, दिल एक, दिल एक है ना, तो एक दिल किसे देना है? भगवान को। दिल किसे देना है? फिर पति, बच्चे, बच्चों को, पति को, परिवार को क्या देना है? दिल में किसे रखेंगे? भगवान को। और पति को कहां रखेंगे? पत्नी को कहां रखेंगे? बच्चों को कहां रखेंगे? हां, दिल में भगवान को रखा करो और पत्नी को, परिवार को, बेटी को, बेटा को, व्यापार को, बिजनेस को, सबको अपने दिमाग में रखा करो। दिमाग में होगी चीजें निकल जाएंगी, पर दिल में होती हैं निकलती नहीं है। इसलिए दिल में भगवान को रखो कि कभी ना निकले। संसार को दिमाग में रखना ताकि मरने के पहले सब निकल जाए कचरा, और मन भगवान में ही लगा रहे। तो परिवार को क्या देंगे? शरीर। परिवार को कहां रखेंगे? दिमाग में। तो मैया, आपने अपने पति को यदि दिल दे रखा हो तो आज शाम को ही वापस ले लेना। चलो जी वापस करो और चलो दिमाग में शिफ्ट करो। तो पति को कहां शिफ्ट करेंगे? जोर से। पत्नी को कहां शिफ्ट करेंगे? और भगवान को? मैया, आपके दिल में कौन शिफ्ट है? सही बताओ। बच्चे, परिवार।
यदि आपने संसार के लोगों को दिल दिया तो संसार के लोग क्या करेंगे उस दिल का? हाँ, दिल के टुकड़े टुकड़े करके मुस्कुरा के चल दिए। यदि आपने संसार को दिल दिया तो संसार वाले दिल का क्या करेंगे? टुकड़े टुकड़े कर देंगे। संसार के लोग जानते ही नहीं दिल की कीमत क्या है। संसार के लोग दिल तोड़ते हैं, हाँ या ना? दिल संसार के लोग तोड़ देते हैं। आप लोग जेल आए तो आपने भी अपनी मां का दिल तोड़ा कि नहीं? बोलो हाँ। आपने भी अपनी पत्नी का दिल तोड़ा कि नहीं? बोलो हाँ। आपने भी अपने बच्चों का दिल तोड़ा कि नहीं? आपके बच्चों ने कभी नहीं सोचा होगा कि आप कभी जेल आएंगे। आपकी पत्नी ने कभी नहीं सोचा होगा कि मेरा पति कभी जेल जाएगा। आपकी मां ने कभी नहीं सोचा होगा कि आप कभी जेल जाएंगे। लेकिन आपने ऐसी गलती की जो गलती आपको जेल लेकर आई। जब आप जेल आए तो आपकी पत्नी का, बच्चों का, परिवार का दिल टूट गया, हाँ या ना? इसलिए संसार को दिल में बसाओगे तो टूट ही जाएगा। इसलिए दिल में भगवान को रखो, परिवार को दिमाग में, ज्यादा टेंशन नहीं है। हाँ हाँ। एक था दिल मिल गया वो श्याम से, एक था दिल मिल गया वो श्याम से, अब कहीं दिल को लगाने की हमें फुर्सत नहीं। कहां दिल लगाएं अब? अब दिल नहीं, अब तो दिमाग लगाना है साहब। पैसा दिमाग लगाने से आएगा, दिल लगाने से नहीं। व्यापार में भी क्या लगता है, दिल या दिमाग? व्यापार दिल से होता है या दिमाग से होता है? जोर से। हर चीज संसार का हर व्यवहार दिमाग से होता है। लोग नहीं बोलते दिमाग से खेल रहा है वो व्यक्ति। राजनीति दिल से नहीं होती, राजनीति दिमाग से होती है। व्यापार दिल से नहीं होता, व्यापार जोर से, दिमाग से। अब दिमाग नहीं है और दिल लगाए तो क्या होगा? हाँ, दिल विल नहीं, दिमाग से।
आपके पास दिमाग है ना तो आपकी पत्नी बहुत खुश रहेगी आपसे। आपके पास दिमाग है तो आपका पति बहुत खुश रहेगा आपसे। दिमाग है तो खुश रखोगे, और दिमाग नहीं और दिल ही लगाओगे, नहीं चलेगा रिश्ता। दिमाग लगाना, आप लोग रिश्तों में दिमाग लगाते हैं? नहीं, थोड़ा लगाया करो। अपने पति की झूठी तारीफ किया करो। ओ मैया देखो पंचायती, जरा मौका मिला पंचायत चालू। दिमाग लगाया करो। अपने पति की तारीफ करती हो कि नहीं? नहीं, इसलिए लड़ता है। हाँ, तुम चाहती हो कि मैंने जो दाल बनाई है, जो साग बनाई है, मेरा पति तारीफ करे, वाह क्या बढ़िया दाल, क्या बढ़िया साग। तो यदि आपके अंदर तारीफ सुनने की इच्छा है तो आपके पति की भी इच्छा होती है। जरा बोलती रहा करो कि आप भी बुढ़ापे में बिंदास लगते हो। बोलती रहा करो, क्या पैसा लग रहा है? ये दिमाग से है। रिश्तों में दिमाग लगाओगे तो सुखी रहोगे। भगवान में दिल लगाओ। पत्नी पतियों की क्या करती रहे? तारीफ। रोज कहा करो क्या खूब लगते हो, <laughs> बड़े सुंदर दिखते हो। मैया आप कहती हो कि नहीं ऐसा? नहीं, आज से ही कहना स्टार्ट करो। ये दादाजी देखो बढ़िया सफेद मूछों वाले कितना बढ़िया लग रहे हैं। हाँ <laughs> कहो, आपके रिश्ते बढ़िया होंगे। कहती हो आज से कहना, क्या कहोगी? क्या खूब लगते हो। <laughs> और पुरुषों को भी चाहिए कि अपनी पत्नी की हर दूसरे दिन तारीफ करते रहें। हर दूसरे दिन बोलते रहो आप भी, तुम बढ़िया लग रही हो, बढ़िया, तुम पे यह साड़ी जच रही है, ऐसी लग रही हो जैसे आज ही तुम हमसे ब्याह करके आई हो। ऐसे बोला करो। ये सब दिमाग का खेल है। ऐसा बोलोगे तो पत्नी गुब्बारा रहेगी फूल के, बड़ी आपको 56 भोग खवाएगी, बादाम का हलवा खवाएगी। तारीफ करने से रिश्ते बढ़िया होते हैं, पता है आप लोगों को। अब आप लोग ना बिल्कुल ऐसे ही कुछ बोलते ही नहीं, घर काम धंधे से आए मोबाइल लेके बैठ गए व्हाट्सएप, पत्नी को लग रहा कुछ बोलेंगे कुछ बोलेंगे, कुछ तो बोला करो पत्नी से। अभी हमारे भैया लोग दिन भर यहाँ वर्दी में काम किए और शाम को गए मोबाइल देख के बैठ गए, पत्नी को गुस्सा आएगा आएगा, कुछ बोल देगी, फिर आप कुछ बोलेंगे, झगड़ा चालू। हाँ, मैं मायके चली जाऊंगी तुम देखते रही हो। इसलिए हाँ थोड़ा तारीफ किया करो।
रिश्तों को बेहतर बनाने के लिए रिश्तों को चलाना भी एक कला है, हाँ या ना? रिश्तों को चलाना भी एक कला है और रिश्तों को बेहतर बनाना ये बहुत जिम्मेदारी है आप गृहस्थों की। शादी कर लेना, पत्नी घर में है, बच्चे घर में, ऐसे नहीं उदास भरी जिंदगी ना हो। ना पत्नी देख रही है पति की ओर, ना पति देख रहा, बच्चे कहीं जा रहे, पत्नी कहीं जा रही है, पति कहीं ना, मिलजुल के एक धागे में रहो। रही मन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटिकाए, टूटे से फिर ना जुड़े, जुड़े तो गांठ पड़ जाए। तो आप लोग दिमाग से रिश्तों को चलाइए और तारीफ कीजिए। अपने बच्चों के पास बैठिए, थोड़ा बच्चों को भी तारीफ, बच्चों को, बच्चे भी क्या चाहते हैं, वो आपको कुछ सुनाते हैं तो आप भी उनकी तारीफ, हाँ बेटा बहुत बढ़िया सुनाया, थोड़ा और बढ़िया करो, इससे बच्चों का मनोबल बढ़ेगा। हाँ या ना? अब क्या माँ बाप बोलते रहते हैं, बेटा दिन में 8 घंटे पढ़ता है, पर मैया बोलती है तू तो पढ़ता ही नहीं, पढ़ते ही नहीं। बच्चों को लगता मेरी माँ पागल है क्या, 8 घंटे दिन भर में पढ़ता हूं या पढ़ती हूं, बोलती है पढ़ते ही नहीं, दिमाग खराब है इसका, अब नहीं पढ़ूंगा, कर लो जो करना है। ऐसे में बच्चे बिगड़ जाते हैं। तुम्हारी ये जो हरकतें हैं ना, ये बहुत अच्छी नहीं है। बच्चों को कभी ये भी कहा करो बेटा जाओ खेलो। भारत की 95% मैया बस ये बोलती है बेटा पढ़ ले, पढ़ ले, पढ़ ले। कभी ये भी बोला करो खेल ले, खेल ले, खेल ले, थोड़ा खेल भी ले। और जब खेल ले तो खेल ले, और फिर जब खेल ले तो फिर पढ़ भी ले थोड़ा। 8 घंटे पढ़ो, 8 घंटे सो, 8 घंटे खेलो, 8 तिया 24। रिश्तों में चाहिए थोड़ी सी तारीफ, बच्चों की थोड़ी तारीफ करो, ज्यादा भी मत करना, हिसाब किताब से, जितनी जरूरत है उतनी। बच्चों को मनोबल बढ़ेगा उनका, अच्छा लगेगा। जब हम कोई काम करते हैं और आप अच्छा कहते हैं तो हमारा मनोबल बढ़ जाता है, और जब आप हम अच्छा करते हैं और आप बुरा कहते हैं तो हमारा मनोबल घट जाता है। तो समाज का मनोबल बढ़ाइए, पत्नी का मनोबल बढ़ाओ, पति का मनोबल बढ़ाओ, बच्चों का मनोबल बढ़ाओ, और ये सब दिमाग से होता है। तो दिमाग किसको देंगे? दिमाग में संसार को रखेंगे और दिल में, बात समझ में आ गई क्या? हाँ। तो सुखदेव भगवान कह रहे हैं राजन, सत्याम क्षितौ किम कशिपोः प्रयासैर बाहौ स्वसिद्धेः उपबर्हणै किम सत्यंजलौ किम पुरुधान्यपात्र्या दिग्वल्कलादौ सति किम दुकूलैः।
ज्यादा हाय हाय नहीं। ईश्वर ने जितना दिया है बहुत है। ईश्वर ने जितना दिया है, ज्यादा हाय हाय करने से रिश्ते बिगड़ जाते हैं, जीवन में अशांति आती है। संतोष। अच्छा बताओ, सबसे बड़ा धन क्या है? ये हरि मैया बताएंगे। सबसे बड़ा धन क्या है? भैया बताओ, सोफे में बैठे हो, कागज हिला रहे हो, बताओ सबसे बड़ा धन क्या है? ये भैया बताएंगे, हमारे पीछे वाले बंदी भाई बताएंगे सबसे बड़ा धन क्या है मेरे भाइयों। सबसे बड़ा धन मैया बताएंगे, ये चश्मा वाली पीछे बंदी मैया, नहीं चश्मा पहने पहने बताओ, सबसे बड़ा धन कौन सा है? संतोष। सबसे बड़ा धन संतोष। गौधन गजधन बाज धन और रतन धन खान, जब आवे संतोष धन सब धन धूरी समान। सबसे बड़ा धन है संतोष। जितना विधाता ने दिया है उसमें संतुष्ट रह के भगवान का धन्यवाद देना, ये सबसे बड़ी संपत्ति है। इच्छाओं का कोई अंत नहीं है, इच्छाओं का कोई अंत नहीं है, इसलिए संतोष। आप लोग गलती कहां करते हैं? आप लोग ये देखते हैं कि हमारा पड़ोसी तो 10,000 के जूते पहनता है। जब आप अपने पड़ोसी को देखते हैं कि हमारा पड़ोसी 10,000 के जूते पहनता है, तो आप दुखी हो जाते हैं कि हमारे पास तो चप्पल भी नहीं है, 2,000 रुपए की भी चप्पल नहीं है और पड़ोसी 10,000 के जूते पहनता है। आप उसे मत देखिए जो 10,000 के जूते पहनता है, आप उसे देखिए जिसके पास जूता पहनने के लिए पांव ही नहीं है। उससे आप अच्छे हैं या नहीं? बोलो हाँ। आप उसे क्यों देखते हैं जो बड़ी बड़ी गाड़ियों में चलते हैं? आप उन्हें भी देखा करो ना जिनके पास चलने के लिए एक साइकिल भी नहीं है, एक साइकिल भी नहीं है। अपने से बड़ों को देखोगे तो आप सदा छोटे रहोगे और अपने से छोटों को देखोगे तो आप सदा बड़े रहोगे। आप उन्हें मत देखिए जो बड़ी बड़ी गाड़ियों में, बड़े बड़े बंगलों में रहते हैं। आप उनको भी तो देखिए जो फुटपाथ पर सोने के लिए मजबूर हैं। कम से कम आपके पास खुद का घर तो है, आपके पास खुद की छाया तो है, खाने को पेट भर रोटियां तो हैं। उन्हें देखिए जिनके पास भरपेट रोटियां नहीं हैं। आपका बच्चा जब पैदा होता है ना तो पालने में झूलता है, गरीब लोगों को देखिए जो फुटपाथ पर सोते हैं, वो मैया एक पेड़ पर साड़ी बांध देती है और दूसरे पेड़ पर उसका दूसरा छोर बांध देती है और साड़ी का पलना बना करके 6 दिन और 1 महीने के बच्चे को साड़ी का पलना बनाकर झूला झुलाती है। उनसे आप बेहतर हैं या नहीं? आप ये देखते हैं कि वो कितना बड़ा आदमी है, अरे वो अपने पुण्य से, भाग्य से है। हर व्यक्ति अपने भाग्य का खाता है साहब, हर व्यक्ति अपने भाग्य का खाता है। हर व्यक्ति अपने जो जिसका दाना पानी जहां होगा वो वहां का खाएगा। इसलिए किसी को देखकर ये मत कहा करो कि वो वैसे हैं वो वैसे हैं ना, हम जिस लायक नहीं थे उससे भी अच्छा जीवन भगवान ने दिया है। इस बात के लिए ईश्वर का धन्यवाद करो और जितना है उसमें संतुष्ट रहो। मैया, आपने ये जो साड़ी पहनी है कितने की है बताओ? नहीं, मजाक नहीं कर रहे हैं, पूछ रहे हैं रेट कितने की है। सब लोग अपनी अपनी साड़ी का रेट बताएंगे, अभी हम पूछेंगे, आप बताओ पहले कितने की है? 250 की है आपकी साड़ी, आपकी 1000 की है, आपकी वाली 250 की। ये आपकी साड़ी कितने की है? 500 की। ये मैया आपकी 1000 की है। और ये पीछे वाली बहन आपके ये सूट वूट आपकी साड़ी कितने की है? 2000, 3000 की साड़ी है आपकी, 2000 की। देखो, किसी की साड़ी 250 की है, किसी की साड़ी 500 की है, किसी की 2000 की है, किसी की 5000 की भी होगी। सोचिए कि समाज में आप एक काम करो, जो 250 की साड़ी है ना, ये आप उतार कर जब आप किसी को देंगे कि बहन ये मेरी साड़ी तू ले जा, तो आपकी उतारी हुई साड़ी लेने वाले भी आपको 50 लोग मिल जाएंगे कि हमें दे दो, हमें दे दो, हमें दे दो। 250 रुपए की साड़ी जो आप उतार देती हैं, उसे लेने वालों की भी 50 और 100 लोगों की भीड़ हो सकती है। हाँ या ना? बोलो हाँ या ना? इसका मतलब यह है कि आपको किसी का उतारन नहीं पहनना पड़ रहा है, ये ईश्वर की कृपा है या नहीं? कुछ लोग तो दूसरों का उतारन पहनने के लिए मजबूर हैं। गरीबी क्या क्या नहीं कराती साहब, गरीबी क्या नहीं कराती। इसलिए जितना ईश्वर ने दिया है उसका धन्यवाद दो। शिकायतें करेंगे ना तो शिकायतों का भी कोई अंत नहीं है, करते रहो। शिकायतें तो रावण के पास भी थी, जिसकी लंका सोने की थी। इसलिए शिकायतों भरा जीवन नहीं, धन्यवाद भरा।
एक मैया बोली, महाराज जी मेरा बेटा एक बेटा था, उसकी शादी 25 तारीख को थी और वो 9 तारीख को उसका शरीर पूरा हो गया। बहुत रो रही थी मैया, महाराज जी भगवान ने मेरा बेटा क्यों छीन लिया? उसकी शादी होने वाली थी, शादी ना हो पाई, सारा तैयारियां हो चुकी थी, सारा सामान आ चुका था, मैं बेटे का विवाह ना देख पाई। महाराज जी भगवान ने मेरे साथ बहुत गलत किया। मैंने उस मां को समझाया और मैंने कहा, मां कितने साल का था तुम्हारा बेटा? बोली 25 साल का। मैंने कहा आपके भाग्य में तो बेटा था ही नहीं। आप लोग ये सोचते हैं कि भगवान ने मेरा बेटा छीन लिया, मेरी पत्नी छीन ली, मेरा परिवार छीन लिया। अरे आप ये क्यों नहीं सोचती हो? मैंने कहा मां तुम्हारे भाग्य में बेटा था ही नहीं, पर तुमने जो कभी पुण्य किया उस पुण्य के बल पर भगवान ने तुम्हारे लिए 25 सालों के लिए बेटा का सुख दिया, बेटा भेजा। अब जिसने दिया था 25 साल के लिए, 25 साल पूरे हुए, उसने वापस बुला लिया। तुम्हें इस बात का धन्यवाद देना चाहिए कि विधाता जो मेरे भाग्य में नहीं था वो भी आपने दिया, इसका तुमने धन्यवाद नहीं दिया। तुमने शिकायत कर ली कि हे भगवान तुमने हमसे बेटा छीन लिया। धन्यवाद देने के, यदि शिकायत करने के बहुत बहाने हो सकते हैं तो ईश्वर का धन्यवाद देने के लिए भी बहाने बहुत हो सकते हैं। क्यों ना धन्यवाद दिया जाए। शिकायत करने से भी पा क्या लेंगे हम सब। इसलिए जो हो रहा है वो भगवान की इच्छा है। हम यहां आए ये भी भगवान की इच्छा है, हम आपको कथा सुना रहे हैं ये भी भगवान की इच्छा है। हर चीज में भगवान की इच्छा मानना चाहिए और ईश्वर की मर्जी मानकर उसकी मर्जी में प्रसन्न चल प्रभु, जो आपकी इच्छा, जैसे रखे राम जी रहना चाहिए। तेरे फूलों से भी प्यार, तेरे कांटों से भी प्यार, जैसे भगवान रखें वैसे रहो। तो आज से कितने लोग ईश्वर से शिकायत करेंगे? मैया शिकायत करोगी किस बात की? सुनती नहीं हो, बस बैठी हो मेरी माँ। तो कितने लोग ईश्वर का धन्यवाद देंगे जो मिला उसके लिए? हाँ, करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया, खुशियां जो दी हैं उसका भी शुक्रिया।
हम तेरा दिया खाएं, तेरा ही गुण गाएं। हम तेरा दिया खाएं, तेरा ही गुण गाएं। जीवन दिया जो उसका भी शुक्रिया करते हैं कान्हा, तेरा हर पल शुक्रिया। आओ धन्यवाद दें भगवान का।
जय हो।
करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया, खुशियां जो दी हैं उसका भी शुक्रिया।
करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया, खुशियाँ जो दी है उसका भी शुक्रिया।
करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया, खुशियां जो दी हैं उसका भी शुक्रिया।
करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया, खुशियाँ जो दी है उसका भी शुक्रिया।
हम तेरा दिया खाएं, तेरा ही गुण गाएं।
हम तेरा दिया खाएं, तेरा ही गुण गाएं।
जीवन दिया जो उसका भी शुक्रिया। करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया।
जीवन दिया जो उसका भी शुक्रिया। करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया। जय हो।
जब से है देखी तेरी ये सूरत, दिल में उतर गई बस तेरी मूरत।
दिल में उतर गई बस तेरी मूरत, दिल में उतर गई बस तेरी मूरत।
जब से है देखी तेरी ये सूरत, दिल में उतर गई बस तेरी मूरत।
दिल में उतर गई बस तेरी मूरत, दिल में उतर गई बस तेरी मूरत।
हाँ, तेरा दर्शन मुझे मिला, मुरझाया फूल खिला।
तेरा दर्शन मुझे मिला, मुरझाया फूल खिला।
नजरें जो दी हैं उसका भी शुक्रिया, करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया।
नजरें जो दी हैं उसका भी शुक्रिया, करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया। हे हरि।
हर पल जुबा पे नाम हो तेरा, तेरा गुणगान करना काम हो मेरा।
तेरा गुणगान करना काम हो मेरा, तेरा गुणगान करना काम हो मेरा।
हाँ, हर पल जुबा पे नाम हो तेरा, तेरा गुणगान करना काम हो मेरा।
तेरा गुणगान करना काम हो मेरा, तेरा गुणगान करना काम हो मेरा।
तेरा सुमिरन सदा करूं, तेरा ही ध्यान धरूं।
तेरा सुमिरन सदा करूं, तेरा ही ध्यान धरूं।
वाणी जो दी है उसका भी शुक्रिया करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया।
वाणी जो दी है उसका भी शुक्रिया, करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया।
तेरी कृपा से लगन ये लगी है, सोई हुई तक दीर जगी
है, सोई हुई तकदीर जगी है, सोई हुई तकदीर जगी है।
तेरी कृपा से लगन ये लगी है, सोई हुई तक दीर जगी है,
सोई हुई तकदीर जगी है, सोई हुई तकदीर जगी है।
तेरी भक्ति मुझे मिली, जीवन को राह मिली।
तेरी भक्ति मुझे मिली, जीवन को राह मिली।
भक्ति जो दी है
उसका भी शुक्रिया, करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया। भक्ति जो दी है उसका भी शुक्रिया, करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया।
करते हैं कान्हा
तेरा हर पल शुक्रिया। खुशियाँ जो दी है उसका भी शुक्रिया।
हम तेरा दिया खाएं, तेरा ही गुण गाएं।
हम तेरा दिया खाएं, तेरा ही गुण गाएं। जीवन दिया जो उसका भी शुक्रिया, करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया। करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया। खुशियाँ जो दी है उसका भी शुक्रिया, करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया। खुशियाँ जो दी है उसका भी शुक्रिया, करते हैं कान्हा तेरा हर पल शुक्रिया। खुशियाँ जो दी है उसका भी शुक्रिया।
हम तेरा दिया खाएं, तेरा ही गुण गाएं, जीवन दिया जो उसका भी शुक्रिया करते हैं कान्हा, तेरा हर पल शुक्रिया। शुक्रिया शुक्रिया जीवन जो तुमने दिया, शुक्रिया शुक्रिया जीवन जो तुमने दिया। धन्यवाद भगवान का। सब लोग बोलो, हाथ जोड़ो, सब लोग बोलो, हे नाथ मैं आपको कभी भूलूं नहीं। हे प्रभु जो आपने दिया है वो मेरी हैसियत से बहुत ज्यादा है, मैं इस योग्य नहीं था। जो आपने दिया, जो आपने दिया उसके लिए धन्यवाद। जो मिला है अब वो मिला ही है, कर भी क्या सकते हैं। यदि दुख मिला है तो दुख भी ईश्वर का प्रसाद है, और सुख मिला है तो सुख भी ईश्वर का प्रसाद है। जेल में कभी खीर पूड़ी मिलती है या नहीं? मिलती है ना। तो खीर पूड़ी मिलती है तो खीर पूड़ी खाते हो, और दाल रोटी मिलती है तो खीर पूड़ी भी जेल से ही मिली, और हलवा पूड़ी और नमक रोटी दाल रोटी जो वो भी जेल से ही मिली। दोनों चीजें यहीं से मिल रही हैं। ऐसे ही सुख मिला या दुख मिला, दोनों भगवान की ओर से मिला, दोनों को स्वीकार करो, क्योंकि दोनों ईश्वर का प्रसाद है। अच्छा, एक मीठा या खट्टा, दोनों वहीं से मिल रहे हैं। इसलिए जो मिल रहा है उसे ग्रहण किया जाए। दाल रोटी मिले तो दाल रोटी खाओ, खीर पूड़ी मिले खीर पूड़ी खाओ, और दोनों हाल में धन्यवाद दो। शिकायत करके भी क्या पालोगे, क्या कर लोगे शिकायत करके भी। इसलिए तुम्हारा बेटा गोरा है काला है, तुम्हारी पत्नी गोरी है काली है, पति गोरा है काला है, गरीब है अमीर है, जैसा है मिल गया, अब उसे आप हंसते हंसते स्वीकार करो और खुश रहो।
सुखदेव भगवान ने राजा परीक्षित को 10 लक्षणों का वर्णन सुखदेव भगवान ने भागवत जी सुनाई। भगवान की अत्र सर्गो विसर्गश्च स्थानम पोषण मूतया मनवंतरे शानुकथा निरोधो मुक्तिराश्रय। भगवान ने स्वरूप का वर्णन, भगवान के स्वभाव का वर्णन। जब भगवान शांति दूत बनकर गए और दुर्योधन ने भगवान को 56 भोग परोसा और भगवान ने 56 भोग ठुकराए और विदुरानी के घर जाकर भगवान ने छिलकों का भोग लगाया। अच्छा, भगवान खाने में क्या पसंद करते हैं? क्या पसंद करते हैं मैया बताओ, क्या पसंद करते हैं खाने में? भगवान को क्या पसंद है खाने में? भगवान को भक्त जो खिलाता है, खाने योग्य पदार्थ, श्रद्धा और भाव से जो खिलाए। विदुरानी ने भगवान को क्या खिलाया था? केला छील कर फेंकती गई, फल छिलका देती गई। भगवान ने पूछा तक नहीं कि माँ ये छिलके क्यों दे रही हो। जो भक्त ने दिया भगवान ने वो ग्रहण कर लिया। छिलकों का भोग। भाव का भूखा हूं मैं, भाव ही एक सार है, और भाव से भजले मुझे तो भव से बेड़ा। ये भाव की बातें हैं मेरी माँ। भाव है तो सब कुछ है, भाव नहीं तो कुछ नहीं। विदुरानी ने भगवान जब द्वार पर आए तो छिलकों का भोग लगाया, भगवान ने छिलके खाए। विदुर जी 56 भोग लेकर आए, खिलाया भगवान को। 56 भोग खाते हुए विदुर जी ने कहा, काका जी जो स्वाद मुझे ने छिलकों में मिला वो आपके 56 भोग में नहीं है, क्योंकि ये केवल छिलके नहीं थे, एक भक्त का दिया प्रसाद है। भगवान ये नहीं देखते कि आपने क्या दिया ना, भगवान ये देखती हैं कि देने वाले का भाव कैसा था। भावग्राही जनार्दना। भगवान किसको देखते हैं? भाव को। इसलिए भाव प्रधान है मेरी मां। भगवान को भाव चाहिए, इसलिए भाव से भगवान को दो, प्रेम से भगवान को दो। जब भगवान अपनी लीला पूरी करके गए और विदुर जी को भगवान ने जब अंत में याद किया तो विदुर जी मैत्रेय जी के पास गए और मैत्रेय जी से कहा कि भगवान इस संसार में क्यों आते हैं? मैत्रेय जी ने कहा धर्म की स्थापना करने आते हैं।
किस तरह आते हैं, पूरी बात सुनाई। भगवान नारायण की नाभि से कमल उत्पन्न होता है, कमल में ब्रह्मा जी, और फिर ब्रह्मा जी ये सृष्टि का क्रम उत्पन्न करते हैं। ब्रह्मा जी के शरीर से अन्य देवताओं, अन्य ऋषियों का जन्म हुआ और ब्रह्मा जी के शरीर से मनु और शतरूपा का जन्म हुआ। मनु शतरूपा की 3 बेटियां हुई और 2 बेटे हुए। आकुति, देवहूति, प्रसूति नाम की 3 बेटियां, प्रियव्रत और उत्तानपाद नाम के 2 बेटे। आकुति का विवाह रुचि प्रजापति से हुआ, जिनके यहाँ यज्ञ भगवान हुए, और देवहूति का विवाह करदम जी से हुआ, जिनके यहाँ कपिल भगवान उत्पन्न हुए। माता देवहूति का विवाह करदम जी से हुआ। करदम जी बहुत बड़े संत हैं और देवहूति का जब विवाह संपन्न हुआ तो माता देवहूति से उनके पति करदम जी ने पूछा कि देवी, अच्छा करदम जी का विवाह हुआ और वो विवाह होते ही तपस्या में चले गए। जागे तो एक पत्नी बुढ़ी हो चुकी थी, 40 वर्षों बाद समाधि खुली। देवी तुम कौन हो? महाराज मैं आपकी धर्म पत्नी। अच्छा, तुमने बहुत तप किया मेरे लिए, कुछ मांग लो। माता देवहूति ने कहा मुझे एक पुत्र चाहिए। करदम जी ने एक विमान बनाया, कामक विमान। उस विमान में दोनों पति पत्नी गए और करदम जी की 9 बेटियां हुई। कला, श्रद्धा, गति, हविर्भू, अनुसुईया, ये सब ब्रह्मा जी के 9 मानस पुत्रों से देव करदम जी की 9 बेटियों का विवाह संपन्न हुआ। अब करदम जी ने हाथ जोड़कर कहा, देवी मुझे आज्ञा तो जाना है। कहा स्वामी? गृहस्थी पूरी हो गई। अच्छा, गृहस्थी कितने वर्ष की होती है मेरी मां? उत्तर दो। गृहस्थाश्रम कितने वर्ष का होता है? मैया, ओ मेरी पीली मैया, गृहस्थाश्रम कितने दिन का होता मेरी मां? नहीं बताओगी? गुस्सा हो क्या? नहीं, ये मैया बताएंगे, कुर्सी में बैठी हैं। बताओ मेरी मां, हाँ, कितने वर्ष की होती है गृहस्थी? 100। 100। गृहस्थाश्रम कितने आश्रम होते हैं? हमारे बंदी भाई बताएंगे कितने आश्रम होते हैं? 4। कितने आश्रम होते हैं? 4। पहला ब्रह्मचर्य, दूसरा गृहस्थ, तीसरा वानप्रस्थ, चौथा संन्यास।
इनमें से दूसरे नंबर का है गृहस्थ आश्रम। चारों आश्रम 25-25 साल के होते हैं। गृहस्थी कितने वर्ष की होती है? 25 साल की। मतलब ये हुआ कि जब आपकी उम्र 50 साल की होती है, जब आपकी बेटी का विवाह आप कर लेते हैं, जब आपके बेटे का विवाह आप कर लेते हैं, बेटी का विवाह हो गया, बेटे का विवाह हो गया, बेटी और बेटे का विवाह होते ही आपकी गृहस्थी पूरी हो जाती है। अब आप दोनों पति पत्नी रहो साथ में, पर भोगी बनकर नहीं, योगी बनकर के रहो, भक्त बनकर के रहो। अब मन सबसे हट जाए और भगवान से मन लग जाए, यही गृहस्थी है। तो आप में से कितने लोगों के बेटा और बेटी का विवाह हो चुका है? किन लोगों के बेटी और बेटों का विवाह हो चुका? हाथ उठा लो। हो गया? तो आप लोग गृहस्थी से पूरे हो गए। अब गृहस्थी के बाद कौन सा आश्रम है? गृहस्थ आश्रम के बाद वानप्रस्थ। वानप्रस्थ मतलब वन की ओर, मतलब वन मतलब अब जंगल कहां जाओगे? तो अब वन मतलब बेटा बेटी को जिम्मेदारियां दो और आप लोग तीर्थ यात्रा पर निकलो। कुछ समय वृंदावन, कुछ समय अयोध्या, मतलब कुछ समय अब भगवान के चिंतन में लगाओ। आपकी उम्र भी इशारा करने लगी। 50 वर्ष के बाद क्या स्टार्ट होता है? 51। वन जाओ, वन की ओर, 51, 52, जाओ वन की ओर जाओ, मतलब निकलो अब घर से, भगवान में मन लगाओ। लेकिन आप लोग हैं निकलते ही नहीं, बुढ़ापे में और ज्यादा चिपक जाते हैं संसार से। अच्छा, बूढ़े आदमी को ज्यादा माया परेशान करती है। बुढ़ापे में ज्यादा नोट गिनता बूढ़ा आदमी, बुढ़ापे में बहुत ज्यादा माया घेरती है, पता नहीं क्या हो जाता बूढ़ों को। बुढ़ापे में और हाय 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 चालू हो जाता। इसलिए बुढ़ापा आए उसके पहले मन भगवान में लगा लेना, वरना बुढ़ापा बहुत सताएगा। बच्चे कहते हैं जाओ निकलो घर से तीर्थ यात्रा में, बुढ़ऊ निकलते ही नहीं। समय होता है, समय से विवाह कर लो, समय से बच्चे पैदा कर लो, समय से बच्चों का विवाह कर लो, और समय से मन सबसे हटाकर समय से मन प्रभु के चरणों में लगा लो। यही जिंदगी है। बुढ़ापे में तुम्हें बच्चे प्यार से दो रोटी नहीं देते, सम्मान से दो रोटी नहीं देते, तो क्यों कुत्तों की तरह खाने के लिए मजबूर हो? क्यों नहीं अपना तीर्थों में निकलते? जवानी में जो पैसा कमाओ उसका कुछ हिस्सा बच्चों में दे दो, पर कुछ हिस्सा अपने पास रखो और जाओ वृंदावन, जाओ अयोध्या जी, जाओ हरिद्वार, और अपने पैसे से धर्मशाला लो, वहीं रहो, वहीं खाओ और भगवान का चिंतन करते करते तीर्थों में प्राण जाएं, ये सबसे उत्तम है। अब तुम बुढ़ापे में घर में क्या कर रहे हो? पोता पोती के लात खाने के लिए घर में पड़े हो क्या?
क्या काम तुम्हारा बुढ़ापे में बताओ? इसलिए बुढ़ापा ठीक करना है तो चारों आश्रमों का पालन हो, गृहस्थी से पार हो जाओ। अब देखो, आपकी 50 साल की उम्र हो गई, बेटी का ब्याह हो गया, बेटों का, अब सारा सुख देख तो लिया, क्या बचा है तुम्हारे लिए? पत्नी का सुख ले लिया, बच्चों का सुख ले लिया, पैसा भी कमाया, पद प्रतिष्ठा हुई, अब पाया छोड़ो भी ना भाई, थोड़ा छोड़ो भी, अब छप छोड़ो बेटा बेटी को तो अपना चित्त भगवान में लगाओ। मरने के पहले सबसे मन हटा देना, शांति से कम से कम मर जाओगे। घर में रहोगे घर वाले मरने नहीं देंगे। जैसे ही मरने के लिए लेटोगे ना, घर वाले परिवार के लोग आएंगे, आपको हिलाएंगे, हमें पहचानो, हमें, हमें पहचानो, हमें। ये दुनिया आपको हिलाएगी, ठिकाने से मरने भी नहीं देगी। ठीक ठीक लोग हिलाते हैं हमें और इतनी धक्का मुक्की करते हैं मरने के समय। कई लोग तो मरने वाले के ऊपर गिर जाते हैं, तुम्हारे गिरने से बढ़ो निपट गए। और तुम्हें ये गलतफहमी बहुत रहती है कि हमारे बाद क्या होगा। महाराज, तुम्हारे बाद सब ठीक होगा, तुम आराम से मरो। तुम्हारे बिना, तुम्हारे बाप के बिना, तुम्हारे दादा के बिना किसी का काम रुका? मर तो गए तुम्हारे बाप दादे, क्या काम रुका? और तुम मर जाओगे तो क्या काम रुकेगा? ये गलतफहमी मत पालो कि हमारे बिना कुछ रुकेगा। ये सृष्टि हमारे बिना भी थी, हमारे साथ भी है और हमारे बाद भी रहेगी। कुछ ना बिगड़ा किसी का, कुछ ना बिगड़ना। ये गलतफहमी में जी रहे हो तो त्याग दो ये गलतफहमी, किसी का कुछ ना बिगड़ना। आपका मन भगवान, इतना तो करना स्वामी, जब प्राण तन से निकले, गोविंद नाम लेकर मेरे प्राण तन से निकले। संसार में अब आप कुछ लोगों की तो पत्नी भी चल बसी, अब पत्नी भी चली गई बेचारी, बच्चे बड़े हो गए, कमा रहे हैं, बहू आनंद से है, पोता पोती ठीक है। अब तुम काहे घर में, कुछ बूढ़े लोग तो बताओ अभी भी मेहंदी पोत पोत के मूछों में शादियां अटेंड कर रहे हैं। ये तुम्हारी मेहंदी पोत के शादियां अटेंड करने की उम्र है कि अब माला जपने की उम्र आ गई? ये बूढ़े कोई जाए ना जाए शादियों में, ये बूढ़े जरूर जाएंगे गुलाब जामुन खाने, लाठियां ले लेके, डंडा ले लेके। अब ये तुम्हारी उम्र गुलाब जामुन खाने की है कि सूखा रूखा खा के भगवान का चिंतन करने की है? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ और वानप्रस्थ। वानप्रस्थ जब उम्र लगे तो सूखा रूखा खाए के ठंडा पानी पी, देख पराई संपत्ति मत ललचाए जी, जो मिल जाए खा करके प्रभु का स्मरण कर लो, भगवान का चिंतन करो। समय से मन भगवान में लगेगा, गति बनेगी। घर परिवार में रहने से कोई लाभ नहीं है। पैसा कमाना बुरा नहीं है साहब, कमाओ, लेकिन बूढ़े लोग भी पैसा कमाते किसके लिए हैं? सारा कमा कमा के बच्चों को दे रहे हैं। बच्चों, अरे भाई तुम अपने लिए भी कुछ कर लो, तुम दान पुण्य कर लो कुछ। तुम्हारा किया गया पुण्य, तुम्हारा किया गया दान तुम्हारे संग चलेगा। इस धरा का इस धरा में सब धरा रह जाएगा। बेटों को करोड़ों कमा कर दे दो, कोई फायदा नहीं जो आप दीन दुखियों को देंगे। पैसा कमाओ तो दान पुण्य करो, पर आजकल का आदमी सारा कमा कमा के बच्चों को देता है। अरे बच्चे पढ़ा लिखा के योग्य बना दो, वो कमा लेंगे ना। तुम क्यों बुढ़ापे में उनके लिए कमा रहे हो? क्यों तुम्हारे बच्चे अपाहिज हैं क्या? उनको कमाने दो ना। तुम कमाओ तो अपने हाथ से समाज की सेवा करो, किसी गरीब बेटी का विवाह करो, किसी भूखे को रोटी अन्न क्षेत्र खोलो, अन्न क्षेत्र में सहयोग करो, किसी बूढ़ी वृद्ध मां का सहयोग करो, कोई जिसका परिवार में कोई नहीं करने धरने वाला, आप उनको दाल रोटी की व्यवस्था करो, सेवा करो। अब तुम बुढ़ापे में भी ना अपने बच्चा, पोता पोती, बेटा बेटी सब कमा रहे हो, उनके पास खूब है फिर भी कमाए जा रहे हो। अपने लिए अपनों का पेट तो चिड़िया भी भर लेती है साहब, पर सभी में बांट कर खाए उसे इंसान कहते हैं। कमाना बुरा नहीं है, बुढ़ापे में भी पैसा कमा रहे हो आप तो सही है, पर उस पैसे का क्या समाज के उपयोग में खर्च हो रहा है? तुम बेटा बेटियों के लिए ही कमा रहे हो तो तुम्हारे बेटा बेटी अपाहिज हैं क्या? सवाल ये है, क्या वो कमा नहीं सकते कि जो तुम बुढ़ापे में उनके लिए कमा रहे हो? कमा रहे हो तो अब बेटा बेटी के लिए नहीं, समाज के लिए कमाओ कि जो कमाएंगे सबकी सेवा, क्योंकि नर में ही नारायण होते हैं, सबकी सेवा। अपने अपने बच्चों का पेट भरने की बुद्धि तो सबके पास है। कुत्ता बिल्ली भी अपने बच्चों को पेट भर खिला रहे हैं। इसलिए सार्थक हो जीवन आपका, बुढ़ापा बिगाड़ो मत, भगवान का चिंतन करो। अपने जीते जी भागवत सुन लो। तुम मर जाओगे, तुम्हारा बेटा पता नहीं भागवत सुनवाएगा नहीं सुनवाएगा, तुम्हारा बेटा गौदान कराएगा नहीं कराएगा। मरने के बाद लोग 13 ब्राह्मण ढूंढते हैं, भैया आओ बाप की तेरही खाना है। तुम मरने के बाद 13 ब्राह्मण खवाओ, मरने के बाद 13वीं बेटा करे ना करे, तुम अपने जीते जी अपनी 13वीं करके ही मरो ना आराम से। अपनी 13वीं कर लो, अपने नाम से गौदान कर लो, अच्छे काम कर लो, आखिरी में केवल मरने को रह जाए, शांति से मर जाएंगे। जब आदमी के पास समय होता है ना तो उल्टे काम करता है, और मरने के समय भैया जरा ये पुण्य कर दो, ये पुण्य कर दो। तुम मरते समय तुम्हें पुण्य याद आता है। जीते जी जब कमा रहे थे मस्त, तब कहां पुण्य था तुम्हारा? क्या पुण्य किया तुमने?
क्या अच्छे काम किए तुमने? ईश्वर पूरा हिसाब निकालेंगे, तुमने कितना अच्छा किया, कितना बुरा किया, कितना पुण्य किया, कितना पाप किया। ईश्वर के पास सबका हिसाब किताब है साहब, तुम बच जाओगे क्या? लाख आंख से देख रहा है तुझे देखने वाला, सच की खेती कर ले चतुर नर, समय गुजरता जाता, मेरे मालिक की दुकान में सब लोगों का खाता। हाँ या ना? किसके लिए कमा रहे हो? बेटा बेटा नहीं, बेटी बेटी नहीं। हाँ, मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा, ये मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा। बात हमारी मान लो, भली बात है। मैया आपका मन कहाँ लगा है मेरी माँ? पोता पोती में। मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा, मान मेरा कहना
नहीं तो पछताएगा।
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
हाँ, मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा,
हाँ, मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा।
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
हाँ, मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
हाँ जी, मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
हाँ, मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा। जय हो।
बेटा बेटा क्या करता है,
बेटा बेटा क्या करता है,
बेटा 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 क्या करता है,
हाँ, बेटा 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 क्या करता है।
बेटा तेरा एक दिन पड़ोसी बन जाएगा,
हाँ, बेटा तेरा एक दिन पड़ोसी बन जाएगा।
बेटा तेरा एक दिन पड़ोसी बन जाएगा।
हाँ, बेटा तेरा एक दिन पड़ोसी बन जाएगा।
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
हाँ, मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा,
मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा।
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा,
हाँ मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
बेटी बेटी क्या करता है,
बेटी बेटी क्या करता है।
काम तो ना बेटा आएगा ना बेटी। बेटी बेटी क्या करता है,
हाँ बेटी बेटी क्या करता है।
बेटी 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 क्या करता है,
बेटी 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 क्या करता है।
बेटी तेरी एक दिन जमाई ले जाएगा,
हाँ बेटी तेरी एक दिन जमाई ले जाएगा।
बेटी तेरी एक दिन जमाई ले जाएगा।
हाँ बेटी तेरी एक दिन जमाई ले जाएगा।
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा,
हाँ मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा,
मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा। अरे मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा। मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
पड़ोसी पड़ोसी क्या करता है,
पड़ोसी पड़ोसी क्या करता है।
पड़ोसी पड़ोसी क्या करता है,
पड़ोसी पड़ोसी क्या करता है।
पड़ोसी तो एक दिन जला के चला आएगा,
हाँ पड़ोसी तो एक दिन जला के चला आएगा।
पड़ोसी तो एक दिन जला के चला आएगा।
पड़ोसी तो एक दिन जला के चला आएगा।
मिट्टी का खिलौना
मिट्टी में मिल जाएगा। मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा,
मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा।
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा,
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
और धन दौलत तेरे कोठी बंगले,
धन दौलत तेरे कोठी बंगले,
इनसे ममता छोड़ दे पगले,
इनसे ममता छोड़ दे पगले।
सब कुछ तेरा यहीं पर रह जाएगा,
हाँ सब कुछ तेरा यहीं में रह जाएगा,
सब कुछ तेरा यहीं पर रह जाएगा।
सब कुछ तेरा यहीं पे रह जाएगा।
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा,
हाँ मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
मान मेरा कहना नहीं
तो पछताएगा, मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा।
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा,
हाँ मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा,
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा,
हाँ मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा,
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा,
मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा।
मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा, ये मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल
जाएगा।
मान मेरा कहना। मेरी माँ, बेटा बेटा क्या करता है, बेटा तेरा एक दिन पड़ोसी बन जाएगा, ये मिट्टी का खिलौना मिट्टी में
मिल जाएगा।
कितना भी मन बेटा बेटी में लगाओ, पर वो आपको छोड़कर चले जाते हैं, अपना सुखमय जीवन बिताते हैं। बेटी बेटी क्या करता है, बेटी तेरी एक दिन जमाई ले जाएगा, ये मिट्टी का खिलौना
मिट्टी में मिल जाएगा।
बेटी जमाई ले जाएगा, तुम रह जाओगे। इसलिए ना साथ बेटी देगी ना साथ बेटा देगा। जो पुण्य किया है आपने जीवन में वही पुण्य आपका साथ देगा। इसलिए धर्मानुगो गच्छति जीव एकः। साथ में ना बेटा जाएगा धनानि भूमौ पशवश्च गोष्ठे नारी गृहद्वारि जनः श्मशाने देहश्चितायां परलोक मार्गे धर्मानुगो गच्छति जीव एकः। धनानि भूमौ, धन संसार तक साथ देगा। पशवश्च गोष्ठे, पशु पक्षी केवल घुड़शाला गौशाला तक पशु पक्षी साथ देंगे। पत्नी नारी गृह द्वारे, नारी दरवाजे तक साथ देती है। परिवार परिजन शमशान तक साथ देते हैं। ये शरीर चिता तक साथ देता है। आगे की यात्रा आपको स्वयं करनी पड़ेगी। अंतिम साथी आपका पुण्य बनता है, आपका धर्म आपके साथ जाएगा। इसलिए साहब बेटा बेटी में इतने मस्त मत हो जाना कि धर्म करना भूल जाओ, क्योंकि धर्म ही साथ जाएगा। धर्मानुगो गच्छति जीव एकः। ना पत्नी ना पति ना परिवार, ये दुनिया के लोग तुम्हारे लिए कुछ दिन रोएंगे और फिर भूल जाएंगे। यही रीति है। आप मर जाएंगे ना तो दुनिया के लोग तुम्हारे मरने पर भी चाय पी पी के लोग रोएंगे। सास मर जाती है तो पड़ोसन चाय बना के लाती है, थोड़ी सी पी ले, अदरक वाली लाई हूं। सास मरी पड़ी है और बहुरिया चाय पी रही है, थोड़ा चाय पिएगी फिर रोने लग जाएगी, आ, आ, आ। हाँ या ना? यहां बाप मरा पड़ा है, बेटा चाय पी रहा है। शाम को कोई मर जाए तो पूरी रात आदमी चाय पीता है कि नहीं? पड़ोसी बेचारे बना बना के ले आते हैं, कोई अदरक वाली लाता, कोई इलायची वाली ले आता, खूब पीते हैं चाय। तो सुन लो, तुम्हारे मरने के बाद ये दुनिया चाय की चुस्कियां लेगी। किसी को फर्क नहीं पड़ता कि आप जिंदा हैं कि मर गए। फर्क पड़ेगा तो केवल हमें ही पड़ेगा, हम मरे हैं इसलिए। इसलिए हमारा पुण्य हमारा पाप हमारा साक्षी बनेगा। इसलिए साहब राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट। ये राम नाम की लूट है, मतलब भगवान का नाम जप लो जितना जप लो, पुण्य कर लो जितना कर लो, क्योंकि श्वास पूरी होने के बाद आप फिर पुण्य चाह करके भी कर नहीं सकते। लूट लो जितना राम नाम लूटना है, पुण्य करना है कर लो, क्योंकि अंत में जाएगा कौन? हमारे द्वारा किया गया पुण्य, हमारे द्वारा किया गया धर्म। इसलिए कहता हूं, गौरी गोपाल आश्रम में अन्न क्षेत्र की सेवा चलती है, हजारों साधु भोजन करते हैं। आप भी अपने लिए अपने जीवन में जीते जी अन्नदान कर लो। मरने के बाद तो अन्नदान लोग करते ही हैं, करेंगे सो करेंगे, तुम जीते जी कर लो।
जीते जी गौदान कर लो। गौरी गोपाल गौशाला में गौ माता रहती है, गाय के लिए, संतों के लिए। जीते जी किसी बूढ़ी माँ का सहारा बन जाओ, किसी वृद्ध माँ को आप गोद ले लो, किसी वृद्ध माँ को रोटी दे दो। जो बेसहारा है उनका सहारा बन जाओ साहब। जो पुण्य कर लोगे वही पुण्य आपका धन होगा। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। कौन सा धन काम आएगा आखिरी में? कागज के टुकड़े सबके रह जाने हैं। ये सोना चांदी का ज्यादा घमंड ना करो मेरी माँ। तुम कितने भी बड़े झुमके पहन लो, तुम्हारे मरने के बाद सब उतर जाएंगे। तुम्हारा सारा गहना जेवर धन दौलत बट जाएगा, पर जो तुम पुण्य करोगे वो पुण्य कोई ना बांटेगा, वो तुम्हारे संग चलेगा। इसलिए पुण्य करना सीखो, भले काम करना सीखो, अच्छे काम कर लो। हम कह रहे हैं, आप लोगों को समझा रहे हैं, बाद में ये मत बोलना हमसे किसी ने कहा ही नहीं। तो मान मेरा कहना नहीं तो पछताएगा, ये मिट्टी का खिलौना मिट्टी में मिल जाएगा। ये मिट्टी का खिलौना है साहब। करदम जी महाराज ने 9 बेटियों का विवाह कर दिया। मां देवहूति ने कहा पुत्र चाहिए, कुछ दिन रुके और उनके गर्भ से साक्षात भगवान कपिल देव जी प्रकट हुए। कपिल देव जी ने आज अपनी मां को उपदेश किया। माता देवहूति ने हाथ जोड़ करके कहा, निर्विण्णानितराम भूमन सदिन्द्रिय तर्षणात् येन संभाव्यमानेन प्रपन्नान्धं तमः प्रभो। आज माता देवहूति ने हाथ जोड़कर अपने पुत्र भगवान कपिल देव जी से कहा, बेटा मेरा मन बहुत अशांत है, मैं क्या करूं कि मन शांत हो। कपिल भगवान ने कहा, मां मन को शांत में शांत करना हो तो तितिक्षवः कारुणिकाः सुहृदः सर्वदेहिनाम अजात शत्रवः शांता साधवः साधुभूषण। मैया, ओ पीली मैया, कर लो पंचायत ऊपर बैठी, सुन लो मेरी मां, आई हो कथा सुनने जेल में तो थोड़ी सुन ही लो। अब भगवान की कथा आप सब प्रेम पूर्वक सुन रहे हो तो ध्यान से सुन ही लो।
भगवान की कथा सुनने के लिए देखो कितने सारे भक्त हैं जो जेल भी आने को तैयार हैं, बाहर से भीतर आ गए कथा सुनने के लिए। चलो कथा सुनेंगे। कुछ लोग तो बाहर से भीतर आ गए कथा के लिए, खुशी खुशी आ गए। कल हमें एक बंदी भाई मिला, उसको यहां से जेल से उसको छुट्टी मिल चुकी है कि तुम जा सकते हो, हो गया उसका सजा पूरी, लेकिन वो बेचारा कथा के लिए रुका है कि मैं पूरी कथा सुन के जाऊंगा, पूरी कथा सुनूंगा फिर जाऊंगा। यहां है क्या वो भाई? कल हमें वो मिले, बोले हमारा, अच्छा वो यहां बैठे हैं, वो बैठे हैं, पूरा हो गया इनका कार्यकाल यहाँ जेल का, इनकी छुट्टी हो चुकी है जेल से, रिहाई हो चुकी है, पर ये अभी इसलिए नहीं जा रहे हैं, ये खड़े हैं भाई साहब, ये अभी जाएंगे, बोले हम कथा सुन के जाएंगे पूरी। देखो जरा कथा, भगवान की कथा इतनी कि कथा सुनकर ही जाएंगे। कथा इतनी सुंदर है कि सब लोग जो जहां हैं सब अपना भूल जाते हैं कि हम कहां हैं, कैसे हैं, भगवान में रम जाते हैं। भगवान की कथा भगवान में डुबा देती है। जिनकी कथा में इतना आनंद है उन कृष्ण में कितना आनंद होगा, सोचिए। जिनकी कथा इतनी मनमोहक है वो कृष्ण कितने मनमोहक रहे होंगे। इसलिए तो उनका नाम है चित्त चोर। क्या नाम है? चित्त चोर। कथा जेल के अंदर चल रही है। भोपाल की एक मैया आई, पुलिस वाले भैया से बाहर बोली, भैया हमें भी भीतर ले लो, हमें भी अंदर कर लो। पुलिस वाले भाई ने कहा तुमने कोई गुनाह किया है क्या? बोले नहीं गुनाह नहीं किया, हमें अंदर आना है। बोले काहे के लिए? बोले कथा सुनने के लिए आना है। <laughs> मतलब कथा के लिए लोग, जेल के अंदर कथा हो रही है तो जेल के अंदर भी आने को तैयार हैं। भगवान की कथा ऐसी है कि भगवान की कथा के लिए लोग सब जगह जाते हैं। ये कथा से प्रेम है आप लोगों का और आप लोग सुन रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। जो यहाँ है वो यहाँ सुन रहे हैं, बाकी लोग टीवी पर, मोबाइल पर, पूरा भोपाल, पूरे लोग, सब लोग सुन ही रहे हैं। अभी भोपाल में जेल के अंदर कथा करने आए हैं, बहुत जल्दी भोपाल शहर में बाहर कथा करने आएंगे, ठाकुर जी चाहेंगे तो आएंगे, जब भोपाल वाले बुलाएंगे तब आएंगे। अभी तो हमारे कैदी भाइयों ने बोला कि कथा सुनना है तो हम इनके बीच में कथा सुनाने आ गए।
तो माता देवहूति ने कहा, निर्विण्णा नितराम भूमन सदिंद्रिय तर्षणात्, हमारी बुद्धि हमारे मन बहुत चंचल है प्रभु, क्या करें। आप में से कितने लोगों का मन चंचल है? चंचल है? कंट्रोलिंग पावर पता है कैसे कंट्रोल करना है मन को? कैसे करना बताओ मैया, बताओ मेरी माँ, मन को कैसे कंट्रोल किया जाता है बताओ। मन को पूरी फसाद की जड़ मन है। यदि आपका मन आपके वश में है तो आप बहुत सुखी हैं, और आपका मन आपके वश में नहीं है। ये गुस्सा क्यों आता है? यहां जितने हमारे कैदी बंदी भाई लोग हैं, इन्होंने बहुत सारे, कुछ लोगों ने अपराध किए, जिस अपराध के कारण जेल में आना पड़ा। ये अपराध करने के कारण क्या था? गुस्सा। किसी ने गुस्से में मार दिया, किसी ने गुस्से में कुछ कर दिया, जेल आना पड़ा। तो गुस्सा मतलब आपका मन आपके कंट्रोल में होता तो गुस्सा भी आपके कंट्रोल में होता। अच्छा, मन कंट्रोल में हो जाएगा तो गुस्सा भी कंट्रोल हो जाएगा, वासना भी कंट्रोल हो जाएगी, लोभ भी कंट्रोल हो जाएगा। और यदि मन कंट्रोल नहीं हुआ तो कुछ भी कंट्रोल नहीं होगा। इसलिए हमारे देश में ऋषि मुनियों ने राजाओं को नहीं जीता, देशों को नहीं जीता, मन को जीतने पर लगे रहे। मन को जीतना सबसे बड़ी बात है। हमने किसी राजा को जीत लिया, क्या बड़ी बात है। मार काट करके हमने किसी राजा को जीत लिया, हमने किसी देश को जीत लिया, बड़ी बात नहीं। अरे राजाओं को जीतना बड़ा नहीं है मेरी माँ, जीतना है खुद को जीत करके दिखाओ। इसलिए हमारे यहां किसको जीतने की बात कही गई? स्वयं को जीतो। हमारे देश में साधु संत किसको जीतते हैं? अपने मन को, अपने इंद्रियों को, अपनी वासनाओं को, अपने मन को कंट्रोल रखते हैं। मन को इतना भी उद्दंड ना बना दो, इतना भी आजाद ना कर दो कि आपका मन सारी जिंदगी आपको रुलाए। अब यहां जितने हमारे बंदी भाई हैं, कल मैं बंदी भाइयों से मिलने उनके वायरल में गया और वहां जाके पूछा कि आप कैसे जेल में आए, तो एक दादाजी थे, वो बेचारे रोते रोते अपनी बात बता रहे थे। उन्होंने बताया कि महाराज जी नवंबर का महीना था, भोपाल में उस समय बहुत सर्दी पड़ी थी, आज के 10 साल पहले।
मैं सो रहा था, मेरी पत्नी ने एग्जाम दिया था तो उसका रिजल्ट आया था, तो वो बहुत खुश थी। वो बोली कि जरा ऑनलाइन कंप्यूटर चालू कर दो, मैं अपना रिजल्ट देख लूं कि क्या नंबर आए, मैं पास हुई कि नहीं। तो पति रजाई ओढ़े सो रहा था, तो पत्नी ने रजाई खींच दी, जरा उठो जी, वो रिजल्ट हमारा देख दो, हम पास हुए कि नहीं, अच्छे नंबर आए कि नहीं। बड़ी खुश थी, रिजल्ट आ गया, उसे विश्वास था मैं जरूर पास हो जाऊंगी, अच्छे नंबर लाऊंगी। वो पति की रजाई बुक खींची तो पति बोला रजाई मत खींचो, मुझे सर्दी लग रही है, मैं सोऊंगा। पति ने दोबारा रजाई खींची तो उसने बोला कि यदि तुमने अब रजाई खींची तो गला दबा दूंगा। तो पत्नी बेचारी वो तो खुश थी, उसने ये थोड़ी सोचा था कि मेरा पति मेरा गला दबा देगा। बेचारी ने तीसरी बार रजाई खींच दी तो इसने उसका हाथ पकड़ के बिस्तर पर लिटाया और कस के गला दबा दिया। बेचारी मर गई। और मर गई तो साहब जेल में है, 10 साल से जेल में है। और ये रात भर उसके साथ पड़े रहे क्योंकि ये शराब के नशे में थे। सवेरे जब ये जागे तो देखा कि इसकी तो सांस नहीं चल रही है, देखा तो ये खुद हॉस्पिटल ले गए। जब ले गए, जब वहां पे सब हुआ तो पता चला कि गला दबा के मारा गया। अब वो रो रहे थे, गलती तो की, गलत, अब है भी पश्चाताप। बात ये नहीं है कि आपने पश्चाताप किया, बात ये है कि ये गलतियां ही क्यों की। आपकी जरा सी गलती, अब बेचारी वो खुश थी, उसका रिजल्ट आया था, और वो पति भी बहुत पढ़ा लिखा, पर शराब पिया था, गुस्सा में कंट्रोल नहीं था, शराब पी और ऊपर से गुस्सा, और बेचारी पत्नी का गला ऐसे दबाया, वो श्वास नली टूट गई, तुरंत स्पॉट पे मर गई। ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए आपको जरा कंट्रोल नहीं है। साधु संत कहते हैं शराब ना पिया करो, ना पिया करो, मत पिया करो साहब। आज जितने भी कैदी हैं यहां, 100 में से 99 कैदी शराब की वजह से जेल में हैं। सारे लोगों ने शराब पीकर गलत काम किए और जेल में आ गए। कंट्रोल नहीं था गुस्से पर, थोड़ा कंट्रोल करो। और सुनो, ये मत कहा करो हमारा मन वश में नहीं है, करने से सब होता है। मंदारी भी बंदर को वश में कर लेता है, हाँ या ना? मंदारी भी बंदर को, जोर से, मंदारी भी बंदर को वश में कर लेता है। करने वाले ने तो बंदर को वश में कर लिया, सर्कस में शेर और हाथी को वश में कर लिया जाता है। तो आप कैसे इंसान हो कि अपने मन को, अपनी इच्छाओं को वश में ना कर पाए? अरे जो मन को वश में कर ले वही तो इंसान है, वरना सब शैतान है।
इंसान है तो मन वश में, इसलिए मन को कंट्रोल करो। गुस्सा आता है, क्या बात कह रहे हो, आता है, कंट्रोल करो साहब। मनुष्य बनाया है भगवान ने आपको, 84 लाख योनियों में सबसे श्रेष्ठ योनि मनुष्य की योनि है। इस मनुष्य का शरीर पाकर भी तुम गुस्सा कंट्रोल ना किए। एक दूसरा भाई हमें कल बता रहा था, मैंने पूछा तुम जेल में कैसे आ गए? उसने बताया कि मैं अपने पिता से 50 रुपए मांगा कि जरा खर्चा पानी को 50 रुपए दो, तो पिता ने नहीं दिया। मुझे गुस्सा आया, कुल्हाड़ी पड़ी थी, पिता की एक गर्दन में मार दी, पिता तुरंत मर गए। बेटे ने अपने बाप की गर्दन में कुल्हाड़ी मार दी, किसके लिए? 50 रुपए के लिए। मतलब इतना भी क्या गुस्सा साहब कि तुम अपने बाप को कुल्हाड़ी से मार दो, तुम अपनी पत्नी का गला दबा दो, ऐसा कैसा गुस्सा है? इसलिए साहब बच्चों को थोड़ा भले कम पढ़ाओ लिखाओ, पर उन्हें ऐसा कुछ ज्ञान दो, सत्संग कराओ। सत्संग के बल पर ही वो अपने क्रोध को कंट्रोल कर पाएंगे, अपनी इंद्रियों को कंट्रोल कर पाएंगे। कंट्रोलिंग पावर होगी तो कंट्रोल होगा। एक आदमी से मैंने बात की, बोले तुमने क्या गलती की कि जेल आ गए? बोले मैंने बलात्कार कर लिया। अब ये क्या था? तुम्हारे अंदर इतनी भी कंट्रोलिंग नहीं थी कि तुम ये गलत हरकत ना करो। अपने हर चीज को कंट्रोल करनी पड़ती है, अपनी हर इच्छाओं को, हर इंद्री, आंख को कंट्रोल करो ये कुछ भी ना देखे, कान को कंट्रोल करो कुछ भी ना सुने, मुंह को कंट्रोल करो कुछ भी ना बोले, चमड़ी को कंट्रोल करो कुछ भी। भूख दो होती है मेरी मां, एक पेट की भूख होती है, भूख होती है किसकी? पेट की, और एक भूख होती है चमड़ी की। पेट की भूख फिर भी बुझ जाती है, पर यह चमड़ी की भूख नहीं मिटती, भूख नहीं बुझती। इसलिए इन भूखों को बुझाने और मिटाने के लिए बचपन से अपने बच्चों को सत्संग से जोड़ेंगे तो जब आध्यात्म अंदर प्रवेश करेगा तो उनकी इंद्रियां, उनका मन उन्हें परेशान नहीं करेगा। आप लोगों की गलती यह है कि आपने अपने बच्चों को खूब डिग्रियां तो दी, पढ़ाया लिखाया, पर आपने आध्यात्म से अपने बच्चों को नहीं जोड़ा। इस संसार में गुस्से की कोई दवाई नहीं है, लेकिन मैं गारंटी लेता हूं, लिखित में दूंगा आपको कि आप सत्संग करिए, अपने आप आपका क्रोध, आपके अंदर की हर बुराई एक महीने कंट्रोल, एक महीने सत्संग करके देखिए, एक महीने में ही परिणाम दिख जाएगा। आपका मन शांत होने लग जाएगा, इंद्रियां शांत होने लग जाएंगी, गुस्सा बिल्कुल शांत हो जाएगा। इतना प्रभाव है सत्संग का कि आपको गुस्सा ही नहीं आएगा।
सत्संग करिए। इसलिए हमारे यहां ऋषि मुनि कह गए कि एक घड़ी आधे घड़ी आधे की पुनियाद, तुलसी चर्चा राम की हरहि कोटि अपराध। थोड़ा ही सही साहब सत्संग किया करो। सत्संग नहीं करेंगे तो आप शैतान हो जाएंगे, सारे गलत काम आप कर लेंगे। ये आतंकवादी कौन होता है? सत्संग करने वाला, आध्यात्म से जुड़ा हुआ व्यक्ति क्या कभी किसी के प्राणों को लेगा? क्या कभी वो आतंकवादी बनेगा? नहीं। इसलिए आप अपने बच्चों को हर सबके लिए, चाहे तुम हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, यहूदी हो, कोई हो, सबको दया करना सिखाओ, सबको प्रेम करना सिखाओ कि भाई तुम कोई भी हो, तुम हिंदू हो, मुसलमान हो, फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारे अंदर दया होनी चाहिए। दया की जरूरत सबको है। इसलिए एक अच्छे इंसान बनो, अपनी इंद्रियों को, अपने मन को कंट्रोल में रखो। इतना भी आजाद ना छोड़ दो अपने मन को कि आपका मन कुछ भी करे, कुछ भी आपसे कराए। कंट्रोलिंग। सारथी कौन है? अर्जुन के सारथी भगवान कृष्ण बने। पहले के जमाने में लोग रथ चलाया करते थे और रथ को कैसे रोकना है, कहां रोकना है, कहां मोड़ना है, उसको आता था। हाँ या ना? घोड़े के क्या खींचने से घोड़ा रुकता है? जोर से, जोर से। लगाम। बताइए, क्या बिना लगाम का घोड़ा किसी काम का है? उत्तर दो। क्या बिना ब्रेक की गाड़ी किसी काम की है? यदि गाड़ी में ब्रेक ना हो तो गाड़ी किस काम की, घोड़े में लगाम ना हो तो घोड़ा किस काम का, और आप मनुष्यों का मन आपके कंट्रोल में ना हो तो आप मनुष्य किस काम के? थोड़ा कंट्रोलिंग तो चाहिए ना साहब। ऐसा कैसा कि आपके अंदर कोई कंट्रोलिंग ही नहीं है? अरे बिना ब्रेक की गाड़ी आप खरीदोगे क्या? आप 1 करोड़ वाली गाड़ी आप 20 लाख में, 10 लाख में भी नहीं खरीदोगे यदि उसके अंदर ब्रेक नहीं है तो। बिना ब्रेक की गाड़ी क्या करोगे? घर में अचार रखोगे क्या? बिना कंट्रोलिंग के क्या होता है साहब? तो मन भी तो कंट्रोल हो, अपनी इच्छाएं, गुस्सा। ये कैसा गुस्सा है भाई कि तुम्हारे 2 मिनट के गुस्सा ने तुम्हें जेल पहुंचा दिया? ये कौन सी समझदारी है? ये समझदारी तो नहीं है ना। इसलिए अपने अंदर कंट्रोल, विवेकी बनो, विवेकी बनो।
विवेक कहां से आएगा? सत्संग से आएगा। इसलिए आप अपने बच्चों को केवल पढ़ाओ, डिग्रियां ही मत दिलाती रहना मेरी माँ, कभी कभी सत्संग से भी बच्चों को जोड़ा करो। आपके बच्चे स्कूल कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में जो 20 साल पढ़कर ना सीखेंगे वो सत्संग से 7 दिनों में सीख जाएंगे। इसलिए थोड़ा कथाएं सुनाया करो, बच्चों को लेके सत्संग में जाया करो, थोड़ा सीखेंगे समझेंगे तो उनको समझ आएगी क्या करना है क्या नहीं करना। मन को कंट्रोल। कपिल भगवान ने कहा मां तितिक्षवः, सहनशील बनो, कारुणिका हृदय में करुणा रखो, सर्वदेही नाम, सबसे प्रेम करो, अजात शत्रवः, किसी को शत्रु मत मानो, शांत रहो, साधवा, साधु मतलब साधना मतलब इंद्रियों को साधो, ये लक्षण है साधुओं के। कपिल भगवान ने मां देवहूति से कहा, मां अहम सर्वेषु भूतेषु भूतात्मा अवस्थितः सदा, मुझ में सब में मुझको देखो, सब में मुझको, अर्थात सबको ईश्वर की दृष्टि से देखना चाहिए। किसकी दृष्टि से देखना चाहिए? ईश्वर। ना जाने किस रूप में नारायण मिल जाएं, सबको भगवान की दृष्टि से देखो, सबको ईश्वर के नजरिए से देखो। इसलिए सब में भगवान का दर्शन करो, कण कण में ईश्वर है, महसूस कीजिए। कल मुझे देखिए, जरा जरा सी बातों में बातें बिगड़ जाती हैं। कल मुझे एक कैदी भाई मिले, मैंने उनसे पूछा कि आप क्यों आ गए जेल? उन्होंने बताया, महाराज जी मैंने अपनी बेटी का विवाह तय कर दिया। मैंने बेटी से पूछा, बेटी विवाह करोगी? उसने मना कर दिया। तो इतना गुस्सा आया बाप को कि बेटी को मार दिया। बेटी को मार दिया इस बात के लिए कि उसने पिता की बात नहीं मानी। बच्चों को भी अपने माँ बाप की बात माननी चाहिए, पर माँ बाप को भी ठीक है, बच्चे माने समझाओ तो समझाओ, माने तो माने, नहीं माने तो भगवान की इच्छा जो ठीक है भैया, अब जो करना है।
शायद वो ये चाह रही होगी कि मैं अभी कुछ दिन और पढ़ लूं, जल्दी से विवाह नहीं करूं। इन्हें गुस्सा आया और इन्होंने मारा तो बेचारी मर गई। अब वो बेटी के मारने की हत्या का दंड ये कि वो जेल में आए, अब वर्षों से जेल में है। ये क्यों जेल में लोग रह रहे हैं? क्योंकि जरा कंट्रोल ही नहीं थी। जरा सोचो कि अपने गुस्से में थोड़ा कंट्रोल करते तो किसी को जेल जाना पड़ता। क्यों इतने लापरवाह लोग होते हैं भाई? क्यों तुम अपने पांव में कुल्हाड़ी मारते हो? आप लोगों के माध्यम से मैं पूरे देश को यह समझाना चाहता हूं कि आप इतने आजाद मत बनो। अपने मन को, अपनी इंद्रियों को, अपने गुस्से को इतना आजाद ना करो कि गुस्सा आपका नाश कर दे, मन आपका नाश कर दे। थोड़ा मन को कंट्रोल, गुस्से को कंट्रोल। कैसे होगा कंट्रोल? सत्संग से। रोज कथाएं सुनिए, रोज अच्छी बातें करिए, प्रैक्टिस कीजिए, चुप रहिएगा, थोड़ा अपने आप को कंट्रोल। कपिल भगवान से मां देवहूति ने पूछा कि क्या बच्चा मां के गर्भ में सुखी रहता है ना? जब पिता के द्वारा मां गर्भवती होती है तो उसके गर्भ में पिता का तेज मिलके मां के गर्भ से कलल बन जाता है और वो बच्चा एक रात में स्त्री के रज से मिलकर वह कलल बन जाता है। 5 रात्रि में बुध बुध के समान एक महीने में बच्चे का सिर तैयार होता है, दूसरे महीने में बच्चे के हाथ पांव निकलते। देखिए, ये जो मेडिकल साइंस है जो हम पढ़ते हैं, वही हजारों साल पहले हमारे ऋषि मुनियों ने भागवत जी में कपिल भगवान ने सब कुछ बता दिया कि मां के पेट में 9 महीने में बच्चे का निर्माण किस तरह से होता है। ये पूरा मेडिकल साइंस जो आज रिसर्च आई सामने, जो आज की रिसर्चें कह रही हैं, वही हमारे ऋषि मुनियों ने कहा, वही कहा पूरा का पूरा। अच्छा बताओ, कितने महीने में यह पता लगता है कि पेट में लड़का है कि लड़की? मैया बताओ, कितने महीने में ये लिंग परीक्षण होता है? कौन से महीने में होता है जरा बताओ। ये मैया बता रही हैं तीसरे महीने में। आप बताओ कितने महीने में होता है? जोर से। तीसरा महीना। तीसरे महीने में ही स्त्री का पेट में बेटा है कि बेटी, ये लिंग परीक्षण होता है। अब तो नहीं होता, सरकार ने रोक लगा दी, लेकिन जब होता था तब तीसरे महीने होता था।
तो तीसरे महीने ही लड़का है कि लड़की, ये पता, ये साइंस को अभी पता चला, 20 साल पहले, 50 साल पहले, 100 साल पहले, पर हमारे साधु संत ऋषि मुनियों को हजारों साल पहले पता था। वो भागवत जी में लिख करके चले गए कि तीसरे महीने स्त्री पुरुष के चिन्ह उत्पन्न होते हैं, चौथे माह में सातों धातुएं, पांचवें माह में भूख प्यास लगती है, और छठवें महीने से बच्चों के पूर्व जन्म का कर्म याद आ जाता है कि किस पाप से हम वापस जा रहे हैं संसार में। जब आप अपनी माँ के पेट में होते हो ना, जरा सी जगह में उल्टा लटके होते हो, मलमूत्र के गड्ढे में होते हो, भगवान से आप पूछते हो प्रभु क्यों भेज रहे हो बार बार? भगवान बोले मैं तो तुझे मुक्त करना चाहता था, पर तूने कर्म ऐसे किए कि फिर इस गड्ढे में आकर के गिर गया। इसलिए कहता हूं ये बार बार जन्म बार बार मृत्यु के चक्कर से बचना है तो भगवान की शरण में चलो, बच जाओगे, वरना यूं ही घूमते रहोगे गोल गोल। पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम। बचना है तो भगवान की शरण में जाओ। बच्चा बाहर आता है, भगवान से बहुत वायदे करता है, प्रभु खूब भजन करूंगा, खूब आपका ध्यान करूंगा। आप लोग जब मां के पेट से बाहर आए ना, तो आप भगवान को वादा करके आए थे कि प्रभु अब मैं कोई ऐसा गलत काम नहीं करूंगा कि मुझे फिर नरक में आना पड़े, फिर संसार में आना पड़े। लेकिन <coughs> आपने इतने वादा किए, लेकिन आप सब भूल गए। फिर देखो आप गलत काम कर रहे हैं। अब अच्छा काम कीजिएगा, भगवान में मन लगाइएगा। एक भगवान ही हम सबके साथी हैं। जेल के अंदर रहो या जेल के बाहर रहो, बाहर रहो तो भी क्या पालोगे, जेल के अंदर रहो तो भी क्या पालोगे। जिसने भगवान को पा लिया, अंदर रह के पा लिया या बाहर रहकर पा लिया, उसी का जीवन सार्थक है जिसने ईश्वर को पाया है। वरना चाहे अंदर रहो चाहे बाहर रहो, दोनों ही जीवन बेकार है। यदि भगवान के बिना जीवन निकल गया तो किस मतलब का? हाँ या ना? भगवान को ना पाया तो फिर पाया क्या? फिर क्या पाया? मैया, इस संसार में आप क्या पाने आई हो? पा रही हो? कितना पा गई? क्या पाने आई हो मैया, पीली मैया संसार में? ये टेंट पाने आई हो? ऐसे टेंट की तरफ कह रही हो? <laughs> क्या पाने आए हैं हम लोग? तीन चीजें सबको मिलती हैं। पहला खाना, खाने का सुख सबको मिला। कुत्ता बिल्ली पशु पक्षी, कुत्ता बिल्ली खाते हैं तो आप लोग भी खाते हैं। खाने का सुख सबके पास है। दूसरा सोना, कुत्ता बिल्ली सोते हैं, आप लोग भी सोते हैं। सोने का सुख, खाना, सोना। और तीसरा सुख बच्चे पैदा करना। तो कुत्ता बिल्ली भी बच्चे पैदा करते हैं, आप लोग भी पैदा करते हैं। अलग क्या करते हैं आप लोग? कुत्ता बिल्ली सोते हैं, आप सोते हैं। कुत्ता बिल्ली खाते हैं, आप खाते हैं। कुत्ता बिल्ली पशु पक्षी बच्चे पैदा करते हैं, आप करते हैं। आप मनुष्य क्यों बने हैं ये बताओ। ये मनुष्य का शरीर सोने खाने बच्चे पैदा करने नहीं मिला, ये शरीर परमात्मा की उपासना करने मिला है, भगवान में मन लगाने को मिला। यदि ईश्वर को पाया तब तो ये जीवन सफल हुआ, वरना तीन काम सब कर रहे हैं, कुत्ता बिल्ली भी वही काम तुम करके मर जाओ तो कुत्ता बिल्लियों की तरह आए चले गए, आए और चले गए, खत्म कहानी। कपिल भगवान ने माता देवहूति को उपदेश किया। मां देवहूति कपिल देव जी के उपदेश से सिद्धा नाम की नदी बनकर, मतलब पिघल गई, प्रेम में वो पानी बनकर पिघल गई। आचमन किया कपिल देव जी ने, गंगा सागर चले गए। आज भी कपिल देव जी गंगा सागर में विराजे हैं। बाकी तीर्थ बार बार, गंगा सागर एक बार। मनु जी महाराज की तीसरी बेटी है प्रसूति। प्रसूति का विवाह दक्ष प्रजापति से हुआ। दक्ष की छोटी बेटी का नाम सती, और सती मां का विवाह भगवान शंकर जी से हुआ। एक बार शंकर और सती माता शंकर जी के संग कथा सुनने गई, तो कथा सुनी पर शंकर जी को कथा में श्रद्धा जागी और माता सती को संदेह जागा। कथा में क्या होनी चाहिए, श्रद्धा या संदेह? जोर से क्या होनी चाहिए भैया? श्रद्धा। लेकिन क्या हो जाता है? संदेह। माता सती को संदेह हुआ राम जी पर। राम जी खोज रहे हैं, हे सीता, हे सीता। अच्छा ये बताओ, राम जी भगवान है या नहीं? हाँ या ना?
उत्तर दो जोर से, राम जी भगवान हैं कि नहीं हैं? तो ये बताओ, यदि राम जी भगवान हैं तो उनकी पत्नी का हरण रावण ने कर लिया, तो राम जी जंगल जंगल खोज क्यों रहे हैं? राम जी को क्या पता नहीं था कि मेरी पत्नी का हरण रावण ने कर लिया? यदि पता था तो खोज क्यों कर रहे हैं, और नहीं पता था तो फिर कैसे भगवान है? अब बताओ, राम जी भगवान हैं तो उन्हें अपनी पत्नी का पता क्यों नहीं लगा? आप बताओ। ये मैया बताएंगी। हाँ? पीछे के हमारे बंदी भाई बताएंगे, राम जी को पता था राम जी भगवान हैं तो उन्हें अपनी पत्नी का पता क्यों नहीं लगा? बताओ मेरे बंदी भाई, क्यों नहीं लगा? बताओ क्यों नहीं लगा? जोर से। क्योंकि वो लीला कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं वो? भगवान राम को पता तो सब था कि रावण लेकर गया है, लेकिन राम जी लीला कर रहे हैं। सीता कहाँ हो? वो लीला शंकर जी ने खूब समझाया कि ये भगवान है, ये तो लीला कर रहे हैं, नाटक कर रहे हैं। सोचिए कि यदि रावण सीता मां को ले गया और राम जी डायरेक्ट रावण की लंका में जाके सीता मां को ले आते, तो फिर हनुमान जी को कौन जानता, फिर लंका कैसे जलती, फिर हनुमान जी की महिमा कैसे बढ़ती, फिर विभीषण की महिमा कैसे होती, फिर सेतु का निर्माण कैसे होता, फिर गिलहरी की कथा कैसे आती, फिर वो बंदर भालुओं की कथा कैसे आती। तो भक्तों की महिमा को बढ़ाने के लिए भगवान जानते तो सब थे, पर जानकर भी भगवान अनभिज्ञों की तरह पूछ रहे हैं, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नैनी। हे सीता कहां हो, हे सीता कहां। सारे लोग राम जी पर माता सती संदेह खा गई और माता सती परीक्षा लेने चली गई। शंकर जी ने समझाया, देवी मान लो, मान लो, मान लो। नहीं मानी। शंकर जी ने कहा, अच्छा जो तुम्हारे मन अति संदेह तो तुम जाए परीक्षा ले, जाओ परीक्षा लो। माता सती परीक्षा लेने राम जी की आई और परीक्षा में माता जी फेल हो गई। क्या बनकर आई माता सीता? माता सती सीता जी बनकर आई और राम जी के आगे खड़ी हो गई, मैं तो रावण के यहां से आ गई। राम जी ने कहा, माता जी राम राम, भोलेनाथ जी कहाँ हैं? अब सती जी पकड़ी गई। आपने कैसे पहचान लिया कि मैं सती हूं? राम जी बोले, मेरी सीता तो मेरे पीछे आकर खड़ी होती है, आप आगे खड़ी हो, आगे तो मेरी मां ही खड़ी हो सकती है ना।
स्वरूप बदला जा सकता है, स्वभाव कैसे बदलोगे? प्लास्टिक सर्जरी करा के स्वरूप शायद बदला जा सकता है, पर स्वभाव कैसे बदलोगे? माता सती वहां से गई, शंकर जी ने कहा हो गई परीक्षा। माता सती ने झूठ बोल दिया, कछु ना परीक्षा, हमने कोई परीक्षा नहीं ली। जब पत्नियां झूठ बोलने लग जाती हैं ना पति से, तो रिश्तों में दरार पड़ जाती है। मैया आप लोग झूठ तो नहीं बोलती हो अपने पति से? हाँ ना। पति लोगों को भी झूठ नहीं बोलना चाहिए अपनी पत्नी से। मैया आपके पति झूठ बोलते हैं? हाँ, आप भी बोलती होंगी झूठ। पति गए नहीं कि पिज्जा बर्गर मंगा मंगा के खा लिया आपने, तुरंत ऑर्डर कर दिया पिज्जा ले आना भैया। पति के पैंट से 250 रुपया निकाल लिए और पिज्जा मंगा के खा लिया। झूठ बोलना पाप है। नदी किनारे हाँ काली माता आएंगी और घींच काट के ले जाएंगी। <laughs> तो आप झूठ ना, माता सती ने झूठ बोल दिया। रिश्ते तब कमजोर पड़ जाते हैं जब रिश्तों में झूठ बोला जाने लग जाता है। ना तो पत्नी झूठ बोले ना तो पति झूठ बोले। रिश्ते सच्चाई की नींव पर टिकेंगे तो लंबा चलेंगे, यदि झूठ की नींव पर ठहर जाएंगे तो धराशायी हो जाएंगे। इसलिए सत्यम ब्रूयात, सत्य बोलना चाहिए। माता सती ने जब झूठ बोला तो शंकर जी ने माता सती का परित्याग कर दिया। तुमने झूठ बोला, मेरे राम जी की परीक्षा लेने गई और मेरी माता का रूप बनाया तुमने। शंकर जी अपनी माता सीता को मानते हैं और पत्नी ने रूप किसका बना लिया? जब पत्नी ने माता का रूप बना लिया तो अब तुम्हें पत्नी के रूप में कैसे स्वीकार कर सकते हैं? इसलिए शंकर जी ने फिर माता सती को स्वीकार नहीं किया और वही सती दक्ष प्रजापति के यज्ञ में जाती हैं, वो भी बिना बुलाए। कुछ लोग तो ऐसे ही होती हैं, कुछ मैया हमारी, पिताजी ने बुलाया नहीं है, मां ने बुलाया नहीं है, पर झोला उठाए सीधे मां बाप के घर। आप लोगों को मां बाप का घर बहुत अच्छा लगता, क्यों? पति का घर अच्छा नहीं लगता? पति के पास, पति का घर और आपका घर ये एक ही है। जो पति का घर है वही आपका घर है। तो पति के पास रहना अच्छा लगे आपको, ये अच्छी बात है। शादी विवाह के बाद ना पिता और मां से ज्यादा संपर्क में मत रहो।
जो लड़कियां ज्यादा माँ बाप के संपर्क में रहती हैं शादियों के बाद उनके रिश्ते टूटने की संभावना ज्यादा है, उनके रिश्ते जल्दी टूट जाते हैं। हाँ या ना? इसलिए शादी के बाद अपने पति के संपर्क में रहो और पति लोग भी अपनी पत्नी के संपर्क में रहें, पड़ोसन के संपर्क में बिल्कुल ना रहें। <laughs> हाँ या ना? पति के संपर्क में रहो, माता पिता का संपर्क थोड़ा कम हो। कभी कभी फोन लगा लिया, हाँ माँ ठीक चल रहा है यहाँ। और कुछ बहुएं तो ऐसी होती हैं, सवेरे भी एक घंटा बात अपनी माँ से, शाम को भी एक घंटा बात, और माँ भी पता नहीं कितनी फुर्सत बैठी है, दिन भर बेटी का हालचाल ही पूछती रहती है, बेटी क्या खाया क्या बनाया। और माँ बोलती है वहां से बैठी हुई, सुन दब के मत रहना ससुराल में, इतना दहेज दिया है, कोई 3-5 करे तो बताना, गुंडा भिजवाऊंगी। <laughs> ऐसी आजकल की मम्मियां हैं। जितने आज तलाक हो रहे हैं, डिवोर्स हो रहे हैं, इनमें 95% लड़की की मां का हाथ होता है। अपनी बेटी का घर बिगाड़ने में स्टडी आई कि 95% बेटियों का घर उसकी मां जो दिन भर पंचायत करती है बेटी से, क्या खाया क्या बनाया, क्या कहा तेरी सास ने, क्या कहा तेरे ससुर ने। पति पत्नी की जरा लड़ाई हुई, पत्नी ने फोन लगा दिया, लड़की ने फोन लगाया मां को, मां आज इन्होंने डांटा, ये कहा वो कहा। मां बोली अच्छा दामाद जी ने ये कहा, एक काम कर झोला उठा वापस आ जा, अब दामाद जी जब नाक रगड़ के आएंगे तब भेजूंगी मैं। लो बुला लिया। अब पति बोल रहा अरे भाग्यवान, गुस्से में डांट दिया, आ जाओ वापस। हाँ मां फोन आया उनका, क्या कहना, रख दे फोन, बात मत कर। ये मां है कि मंथरा है, है? ये घर फुड़वाने में लगी है। और क्या कहती है, नाक रगड़ता हुआ आएगा दामाद। अरे और मैं मां की बात नहीं करता, तुम पत्नियों से पूछता हूं कि तुम कैसी पत्नी हो कि अपने पति को नाक रगड़वाना चाहती हो। पत्नी वही है जो सदा अपने पति का सम्मान करे और पति वही है जो सदा अपनी पत्नी का सम्मान करे। तुम्हारे मायके में तुम्हारी मां का यह अधिकार नहीं है कि वो तुम्हारे पति का अपमान करे, और ससुराल में भी लड़के की मां का यह अधिकार नहीं है कि वो अपनी बहू का अपमान करे। अपमान कोई किसी का मत करो साहब, मैं जो कह रहा हूं गांठ बांध लेना। आज के युग में सम्मान कीजिए सबका, अपमान मत कीजिए किसी का, क्योंकि आपका किसी पर अधिकार नहीं है। आजकल मां अपने बच्चे को एक थप्पड़ मार देती है तो बेटा चला जाता है, आजकल स्कूलों में, पहले तो हम जब पढ़ते थे तो मास्टर जी एक गलती करने पर 8 डंडे इस हाथ में मारते थे, 8 डंडे इस हाथ में मारते थे, और डंडा इतना जोर का मारते थे कई बार टूट जाता था। और हम लोगों ने डंडा खा खा के पढ़ाई की है। आजकल के जमाने में तो मारना गुनाह है, बात ठीक भी है, क्यों मारा जाए किसी को। तो हम तो ये कहते हैं ना, सास अपनी बहू का अपमान करे ना बहू अपनी सास का सम्मान करो। रिश्ते मधुर हैं तो जहां मधुरता होती है वहां सब कुछ चलता है, पर जहां मधुरता नहीं है ना वहां जितना जरूरत है उतना ही बोलो, जरूरत से ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं, चुप रहो, मौन रहो तो ही अच्छा है। ज्यादा बोलने से रिश्ते बिगड़ जाते हैं। हाँ या ना? तो मेरी मां, आप लोग अपनी बेटियों के संपर्क में तो नहीं हो ज्यादा? मैया आपकी बेटी है, संपर्क में हो बेटी से? ज्यादा संपर्क में ना रहना। आप मैया आपकी बेटी है, कहाँ है? अभी शादी नहीं हुई? शादी के बाद संपर्क में रहोगी? ज्यादा संपर्क में ना रहना। और तुम भी ज्यादा फोन मत लगाना अपनी माँ को, दिन में 2-2 बार, हफ्ते में एक बार लगाया करो बस। अपना भला चाहती हो तो तुम्हारा भाई बन के बोल रहा हूं, वरना घर की रहोगी ना घाट की। मम्मियां बहुत इतना प्यार इतना लाड़ करती हैं आजकल की मम्मियां कि उनका लाड़ प्यार बच्चों को बिगाड़ देता है। हाँ या ना? मैया हो गई माँ बेटी की गुफ्तगू। हाँ? अभी से प्लान कर लो कितनी बार बात करना है शादी के बाद, और अभी तुम कर लो सारी बातें जितनी करना, शादी के बाद कुछ रह ना जाए। कपिल भगवान ने माता सती दक्ष के यज्ञ में गई और जल करके भस्म हो गई। माता सती दक्ष के यज्ञ में गई, शिव का अपमान दक्ष ने किया। दक्ष ने सबको बुलाया था यज्ञ में, पर शंकर जी को नहीं बुलाया, अपमान किया। एक बार भरी सभा में दक्ष प्रजापति ने शिव का अपमान कर दिया, पर शिव ने कोई उत्तर नहीं दिया। समाधान है उत्तर ना देना, उत्तर मत दो, चुप रहो। शंकर जी ने उत्तर नहीं दिया। दक्ष ने कनखल में यज्ञ किया, सबको बुलाया, भगवान शंकर को नहीं बुलाया। उस यज्ञ में माता सती बिना बुलाई गई और पति का अपमान देखकर माता सती क्रोध में योग अग्नि में जलकर भस्म हो गई। माता सती का जलता हुआ शरीर लेकर शिवजी दौड़े। जहां जहां माता सती का अंग गिरा वह एक एक शक्ति पीठ बन गई। टोटल 52 शक्ति पीठ हैं, जिसमें 51 भारत में है और एक पाकिस्तान में हिंगला शक्तिपीठ बंटवारे के टाइम चली गई।
तो टोटल 52 शक्तिपीठ हैं। इस तरह से माता सती जलकर भस्म हुई, पार्वती बनकर के माता का जन्म हुआ और फिर शिव पार्वती का विवाह हुआ और शिव पार्वती प्रेम से अपने गृहस्थाश्रम में आए। और शिव जी सदा कथा सुनते हैं। आप भी सदा कथा सुनेंगे तो परोपकार की भावना होगी। कथा सुनने वाला व्यक्ति सुखी है मेरी माँ, इसलिए आप भी अपने माता पिता सबको भागवत सुनवाओ। अभी 7 मार्च से वृंदावन में भागवत जी के पाठ बैठेंगे, पोथी पाठ। आप लोग भी अपने पितरों के लिए, अपने माँ बाप के लिए जीते जी भी भागवत सुनो और अपने स्वर्गीय माता पिता यदि हैं, दादा दादी, उनके लिए भी भागवत का पाठ करा सकते हैं आप लोग। वृंदावन में गौरी गोपाल आश्रम आप लोग आना और आकर के वहां का दर्शन करना। गौरी गोपाल आश्रम में सेवाएं चलती हैं। वृंदावन में हजारों साधु संत भोजन करते हैं। कोई भी संत आए सबको पेट भर भोजन। आप भी एक दिन का भोजन संतों के लिए अपनी ओर से बंटवा सकते हैं। ये देखिए साधु संत जो भजन करने वाले साधक संत हैं, इन्हें यदि आप अपनी ओर से रोटी दे दें तो क्या बुराई है। आप भी अपनी ओर से कुछ रोटियां संतों तक पहुंचाइए। एक दिन का अन्न क्षेत्र करवाइए या फिर एक संत को भोजन दे करके आप सेवा से जुड़िए, या 11 संतों को भोजन की व्यवस्था कराइए, या 51 जिस लायक ईश्वर ने बनाया, या संपूर्ण अन्न क्षेत्र। गौरी गोपाल भगवान की रसोई भी चलती है वृंदावन में, जहां कोई आ जाए सबको पेट भर भोजन मिलता है। हजारों भक्त भोजन करते हैं। आप भी इन भक्तों के लिए अपनी माँ के जन्मदिन में, पिता के जन्मदिन में, बेटी के जन्मदिन में, बेटे के जन्मदिन में, पुण्यतिथियों पर, शादी की सालगिरह पर एक दिन की संपूर्ण रसोई आप अपनी ओर से बंटवाकर लगभग 30,000 लोग जो भोजन करते हैं गौरी गोपाल भगवान की रसोई में, आप भी एक दिन की संपूर्ण रसोई बंटवा के पुण्य के भागीदार बने और आप भी इन सेवाओं से जुड़ें। वृंदावन में कोई भी आता है सबको पेट भर भोजन मिलता है। आप भी कभी आइएगा। आप में से कितने लोग वृंदावन आए हैं और सेवाओं को देखा अपनी आंखों से? अच्छा, इतने लोग आए हैं, आपने अपनी आंखों से देखा। मैया आप आई हो ना? हाँ, देखा है। जो हम टीवी पे कह रहे हैं सही है। हजारों भक्त भोजन करते हैं। अपनी ओर से आप भी बंटवाओ। अन्नदान सबसे बड़ा दान है मेरी माँ। अन्नदान करने वाले पर अन्नपूर्णा माँ की कृपा होती है, सदा धन धान्य की वृष्टि होती है और भगवान की कृपा बनी रहती है। वृंदावन में गौशाला है, गौरी गोपाल गौशाला, जहां गौ माता प्रेम पूर्वक सुख पूर्वक रहती हैं। आप भी इन गायों के लिए चारा बोने के लिए 1 गज 2 गज भूमि दान कर सकते हैं। गायों के लिए गौचर भूमि दे सकते हैं। आप भी गौ माता के लिए गौचर भूमि देकर गौ माता की सेवा से जुड़िए। 1 गज 2 गज भूमि, गायों के लिए चारा, भूसा, खली, चोकर।
आप भी गायों के लिए सहयोगी बनिए। 250 गौ माता हैं, आप भी वृंदावन आइए, अपने माता पिता के लिए, अपने जीते जी अपने लिए गौदान कीजिए। आप अपने शहर में रहो, पर आपकी एक गौ माता वृंदावन में गौरी गोपाल गौशाला में रखो, ताकि रोटी उसे वहां मिलती रहे और उसका आशीर्वाद गौ माता की सेवा का पुण्य घर बैठे आपको मिलता रहे। गौरी गोपाल गुरुकुल है जहां बच्चे निःशुल्क पढ़ते हैं। गौरी गोपाल गुरुकुल में 104 बच्चे हैं। आप भी इन बच्चों के लिए निःशुल्क ये शिक्षाएं हैं, पढ़ना लिखना रहना खाना पीना। आप भी बच्चे के लिए गुरुकुल में सहयोगी बनकर के बच्चों की शिक्षा में भोजन की व्यवस्था अपनी ओर से करा सकते हैं, जो बन पड़े आपसे। गौरी गोपाल वृद्धाश्रम हमारी 275 माताएं आश्रम में रहती हैं। आप लोग आकर अपनी आंखों से देख सकते हैं। सारी माताएं निःशुल्क रहती हैं, उन माओं का कोई शुल्क नहीं है, रहने का कोई शुल्क नहीं लगता। आप भी इन वृद्ध माओं को भोजन देकर, इन माओं के बेटा बेटी बनकर आप भी इन बेसहारा माओं का सहारा बनो। हमारी जो माएँ रहती हैं ना, हम सभी माओं के चरण दबाते हैं, सभी माओं की स्वयं सेवा करते हैं, स्वयं भोजन की व्यवस्थाएं नजर में रखते हैं कि आज हमारी माओ ने क्या खाया, और सभी माओ की सेवा। यदि हम 275 माओ की सेवा कर सकते हैं तो आप एक वृद्ध मां की सेवा कर सकते हैं। इन माओ के लिए ना अब जगह कम पड़ गई है आश्रम में, तो एक बड़ा आश्रम बनने जा रहा है जहां इन माओ के लिए 1000 वृद्ध माओ के लिए आश्रम बन रहा है। तो आप भी एक ईंट देकर माओ को सहयोग कर सकते हैं, एक बोरी सीमेंट देकर, थोड़ी जो जो ईश्वर ने आपको लायक बनाया, आपकी कम से कम एक ईंट इस आश्रम में लगे, एक बोरी सीमेंट इस आश्रम में लगे, और आप पुण्य के भागीदार बने। एक कमरा बनवा के आप वृद्ध माओ को दे सकते हैं अपने माता पिता के नाम से, पत्नी के नाम से, पति के नाम से, या एक कमरे की छत आप डलवा सकते हैं, या एक वृद्ध मां को आप गोद लेकर जीवन भर रोटी देने का संकल्प कर सकते हैं। गौरी गोपाल आश्रम में जो वृद्ध माएं हैं उन माओ को आप भोजन दे सकते हैं कि आज का भोजन हमारी ओर से। ये आश्रम है माओ के लिए। आप इस आश्रम के निर्माण में इन माओ को भोजन के, आज एक माँ को भोजन आप देंगे, 11 माओ को, 100 माओ के, 200 माओ, जिस लायक बनाया है ईश्वर ने। आइए, आप में से कुछ दानवीर महापुरुषों ने अपने सहयोग के हाथ पहुंचाए हैं, बढ़ाए हैं। भगवान से प्रार्थना करेंगे कि आप जैसे दानवीर महापुरुषों की झोलियां भरी रहें और जितना आपने दिया है उसका कई गुना करके भगवान आपको वापस करें। दानम दुर्गति नाशनम, दान करने से धन बढ़ता है, इसलिए जितना आप देते हैं उसका कई गुना करके भगवान आपको लौटाते हैं। आइए नाम सुनते हैं दानवीर महापुरुषों का।
श्री राधे। बड़ी सुंदर पावन कथा का श्रवण सदगुरुदेव भगवान करा रहे हैं। एक बार जोरदार तालियां पूज्य सदगुरुदेव भगवान के लिए।
बड़ी सुंदर पावन कथा के लिए जिसके साथ में हम अपने जीवन में कुछ अच्छे और नए कार्य करने का सुअवसर प्राप्त करेंगे। आइए बड़ी सुंदर पावन सेवाओं के बारे में सदगुरुदेव भगवान ने बताया है, नाम सुनेंगे उन दानवीर महापुरुषों के जिन्होंने अपने योगदान के हाथ आगे बढ़ाते हुए इन पावन सेवाओं से जोड़ा है। और पुण्य आपने तो कमाया ही है, आपके पूरे परिवार ने जुड़कर के पुण्य की प्राप्ति की है। ऐसे दानवीर महापुरुष जिनमें आदरणीय श्री भवरी देवी जी, श्री राम निवास जी गोयल, आपने पुण्य स्मृति में एक कमरा माँ के लिए बनवाया है, 5 लाख रुपए का योगदान आप दे रहे हैं, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार जोरदार तालियां इनके लिए, 5 लाख रुपए का योगदान आप दे रहे हैं। इसी श्रेणी में परमेश्वर जी लाल मित्तल, गायत्री देवी, आप शादी की सालगिरह के उपलक्ष्य में नेपाल से 32,000 रुपए दे रहे हैं, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्रभु लाल जी पुरोहित, आप जोधपुर राजस्थान से 30,000 रुपए रसोई की पावन सेवा के लिए प्रदान कर रहे हैं, आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। इसी श्रेणी में आयुष गोयल जी दिल्ली से आप 31,000 रुपए, सज्जन देवी गोपीलाल जी मुंबई से आप 21,000 रुपए देते हो, एक माह का जीवन सहारा बने हैं। शशि सिंह जी बरेली से आप 21,000 रुपए, अशोक कुमार जी बंसल, ऋतु बंसल आप जयपुर राजस्थान से 21,000 रुपए देते हो, एक माह का आजीवन सहारा बने हैं, आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। प्रेमलता जी गाजियाबाद से 11,000 रुपए, कैलाश रानी कपूर जी मुंबई से 11,000 रुपए, राजरानी फतेहगढ़ पंजाब से 11,000 रुपए, पटेल जी ताराबेन जी नरेश भाई जी सूरत गुजरात से 8,871 रुपए दे रहे हैं, आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। इसी श्रेणी में सिंधे जी अन्नपूर्णा दयानंद जी लाठूर से आप 11,000 रुपए, गुरु प्रसाद जी आप शेष रानी यादव उन्नाव से 5,100 रुपए दे रहे हैं, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चित्रलेखा जी साहू आप दुर्ग से आप 5,011 रुपए, लक्ष्य मोहन सिंह जी मंडी से आप 4,000 रुपए, करण कुमार जी महतो असम से 5,001 रुपए आप दे रहे हैं। इसी श्रेणी में राजरानी फतेहगढ़ पंजाब से 11,000 रुपए, कैलाश रानी जी कपूर मुंबई से 11,000 रुपए, अन्य क्षेत्र बांस के बगले प्रेमता जी गाजियाबाद से आप दान कर रहे हैं 11,000 रुपए। और इसी श्रेणी में चंदन कुमार जी स्वीटी कुमारी बिहार से विजय सहयोग, करण कुमार जी महतो असम से आप 5,001 रुपए, साथ ही लक्ष्मण सिंह जी मंडी हिमाचल प्रदेश से 4,000 रुपए, चंदन कुमार जी अतुल जी पांडुरंग जी पाटिल आप इंदौर से विजय सहयोग, सुशील सिंह जी बोकारो से विजय सहयोग, करण सिंह जी कनौज जी विजय सहयोग, नरेश कुमार हरिद्वार से विजय सहयोग, पुष्कर पाटीदार मंदसौर से विजय सहयोग, सुधाजी कुमारी आप सीतामढ़ी बिहार से 21 रुपए, विजय कुमार श्रीवास्तव पंजाब से विजय सहयोग के हाथ आगे बढ़ा रहे हैं। साथ ही श्रेणी में सुधा कुमारी ने 21 रुपए, साथ ही कांताबाई श्रीकांत जी लाठौर से विजय सहयोग, राहुल कंचन झांसी से विजय सहयोग, रेखा शेखावत आप झुंझुनू राजस्थान से विजय सहयोग, इंद्रदेव जी कल्लू सिंह जी मुंबई से विजय सहयोग, रघुवीर जी पासवान बिहार से विजय सहयोग, पुष्कर जी आप पाटीदार मंदसौर से विजय सहयोग, प्रेमशंकर सोनी स्नेहलता सोनी मंडला से आप 3,000 रुपए का योगदान दे रहे हैं, आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसी श्रेणी में श्री परतोष जी मंडल आप छत्तीसगढ़ से विजय, जेपी दीक्षित आप उत्तर प्रदेश से विजय सहयोग के हाथ आगे बढ़ा रहे हैं, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही भगत प्रसाद जी पटेल आप चंपा से 2,000 रुपए, नारायण जी फरीदाबाद से आप 2,900 रुपए, आदित्य जी यादव आप कासगंज से, शांति जी आप इंदौर से, बसंत गिरी जी यादवगिरी आप संभल से 3,000 रुपए दे रहे हैं, आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। अंजू साहू जी सचिन साहू जी धमतरी से आप 2,000 रुपये, अन्य क्षेत्र बावन से बगली लल्लू लाल जी कटनी से विशेष सहयोग, अनिता कुमारी बिहार से, पोषण लाल जी साहू आप रायपुर से 22 रुपये, मनोज कुमारी पंचकुला से आप 2,000 रुपये, स्वर्गीय श्री निवास पाठक जी के नाम से पानवती देवी गोरखपुर से उत्तर प्रदेश से विशेष सहयोग के हाथ आगे बढ़ा रहे हैं।
विजय कुमार यादव जी मुजफ्फरपुर बिहार से, सुमन जी नोएडा उत्तर प्रदेश से, स्वर्गीय प्रेमदास जी के नाम से ऊना हिमाचल प्रदेश से, भास्कर महादेव जी राव सतपुते नागपुर से विजय सेवक के हाथ आगे बढ़ा रहे हैं। इसी श्रेणी में स्नेहलता जी सोनी प्रेमशंकर सोनी मंडला से आप 3000 रुपये, प्रमोद सैनी आप दिल्ली से विजय, राहुल जी कंचन झांसी से उत्तर प्रदेश से विजय सहयोग दान कर रहे हैं। गुप्त दान 3000 रुपए, साथ ही गुप्त दान 11,000 रुपए हिसार हरियाणा से प्रदान किया गया है। आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। इसी श्रेणी में धीरज कुमार जी आप देवघर से झारखंड से विजय, कुसुम जी ध्यानी देहरादून से विजय, कांताबाई श्रीकांत जी आप सरबड़े लाटूर से विजय, संगीत कुमार सिंह जी आप महाराजगंज से उत्तर प्रदेश से 2100 रुपए आप दे रहे हैं। प्रदीप पांचाल जी कमलेश देवी गुड़गांव से विजय, अविनाश नारायण जी चंद्रपुर से विजय, छोटू साहब जी पुतुल देवी पटना बिहार से, गोपाल सिंह जी राजस्थान से, जसवंत सिंह जी आप दिल्ली से, बीना रानी पानीपत से, नवल किशोर जी अहमदाबाद से 2100 रुपए दे रहे हैं। आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार जोरदार तालियां सभी दानवीर महापुरुषों के जिन्होंने अपने योगदान के हाथ आगे बढ़ाए, सीधा वृंदावन में चल रही पावन सेवाओं से अपने आप को जोड़ा, पुण्य लाभ अर्जित किया। ऐसे सभी दानवीर महापुरुषों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब आइए, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, बड़ी पावन सुंदर सेवाएं सीधा वृंदावन में चल रही हैं। यहाँ भी लोग टीवी चैनल के माध्यम से देखते हैं अथवा जो लोग बाहर हैं, संपूर्ण भोपाल और संपूर्ण देश भर से जो लोग देख रहे हैं, इन पावन सेवाओं के दर्शन करने के लिए सीधा वृंदावन में आते हैं। जब अपनी आंखों से देखते हैं और ये अनुभव करते हैं कि जितना हम बता रहे हैं, जितना हम दिखा रहे हैं, उससे कहीं ज्यादा, कई गुना ज्यादा कार्य सदगुरुदेव भगवान कर रहे हैं। एक बार जोरदार तालियां सदगुरुदेव भगवान के लिए, उनके इन पावन कार्यों के लिए, संकल्पों के लिए जिनके माध्यम से जुड़ने का सुअवसर हम प्राप्त करते हैं। आइए मैं चाहूंगा इन पावन सेवाओं से, जो सेवाएं निरंतर सीधा वृंदावन में चल रही हैं, इन पावन सेवाओं से आप भी अपने आप को जोड़ें। अगर आप किसी एक मां का सहारा बनने लायक हैं तो एक मां का सहारा बने। आप सहारा नहीं बन सकते हैं कोई बात नहीं, आप एक मां की भोजन प्रसादी के लिए ही सही अपने योगदान के हाथ आगे बढ़ाते हुए उस मां की आजीवन सेवा से जरूर जोड़ें। इसी के साथ में बड़ी सुंदर माओ की सेवा के साथ में मात्र 21,000 रुपए योगदान से एक मां का आजीवन सहारा आप बनते हैं। साथ ही एक दिन की गौरी गोपाल अन्न क्षेत्र सेवा, जहां हजारों संतों को प्रसादी मिलती है, मात्र 11,000 रुपए योगदान से एक दिन की संपूर्ण रसोई की पावन सेवा के लिए मात्र 31,000 रुपए आप दान करते हुए अपने आप को जोड़ सकते हैं। सेवा निरंतर सीधा वृंदावन में चल रही है, आप जिस सेवा में चाहे उस सेवा में अपने आप को जोड़ सकते हैं। जो लोग यहाँ हैं उनके लिए काउंटर यहीं लगाया, आप हमारे आचार्य जी से संपर्क करते हुए अपना नाम लिखा सकते हैं। और जो लोग घर बैठे ही बाहर से संपूर्ण देश भर से अपना योगदान सीधा वृंदावन के लिए पहुंचाना चाहते हैं, उनके लिए लगातार टीवी चैनल के माध्यम से खाता संख्या, फोन नंबर और QR code दिखाया जाता है, ताकि वो लोग घर बैठे ही अपने योगदान के हाथ आगे बढ़ाते हुए अपने आप को जोड़ सकें। आइए चलेंगे शेष पावन कथा की ओर। एक विशेष सूचना के साथ में लगातार भागवत जी के पोथी पाठ सीधा वृंदावन में बैठते रहते हैं। एक बार पुनः ये अवसर आपको भी प्राप्त होगा जो यहाँ है अथवा जो अपने घर बैठे श्रवण कर रहे हैं। 7 मार्च से 13 मार्च भागवत जी के पोथी पाठ बैठ रहे हैं, जिनसे जुड़कर आप भी अपने परिवार की सुख शांति के लिए, अपने पितरों के कल्याण की मुक्ति के लिए भागवत जी के सुंदर सा पाठ बिठाते हुए पोथी पाठ यजमान बन सकते हैं। ये पोथी पाठ सीधा वृंदावन में होली के शुभ अवसर पर 7 मार्च से 13 मार्च बैठ रहे हैं, तो शीघ्र ही अपना नामांकन करें, पोथी पाठ संकल्प लें और पोथी पाठ यजमान बनते हुए सीधा वृंदावन से इस पावन गंगा से अपने आप को जोड़ें। अब आइए चलेंगे पावन कथा की ओर। एक विशेष सूचना और मैं देना चाहूंगा, जो भोपाल नगर से ही दूर दराज से श्रवण कर रहे हैं पावन कथा, वो लोग अपने घर बैठे ही श्रवण करें। और जिन्हें पूज्य सदगुरु भगवान से मिलना है, दीक्षा लेनी है, वो सुबह प्रातःकालीन यहाँ 9 बजे आ सकते हैं। अब आइए चलेंगे शेष पावन कथा की ओर। एक बार पुनः दोनों हाथ उठाकर बड़े भाव से मेरे साथ बोलेंगे राधे राधे।
भगवान शंकर माता पार्वती के साथ प्रेम से अपने गृहस्थाश्रम में रहने लग गए। भोपाल वासियों के लिए कथा टीवी पर आप सुन ही रहे हैं, जिनको मिलना है तो सुबह 9 बजे आप आ सकते हैं। जो बाहर के लोग हैं, भोपाल शहर के हैं, आसपास के हैं, न्यू सेंट्रल जेल कॉलोनी में जहां हम रुके हुए हैं, वहां आप सुबह 9 बजे आकर, जो शहरवासी हैं, भोपाल वासी हैं, न्यू सेंट्रल कॉलोनी आप आकर वहां मिल सकते हैं। भगवान शंकर के संग माता पार्वती आनंद से विराजी हैं कैलाश में। आगे की चर्चा कल सुनेंगे। आइए एक बार भाव से झूम लें, फिर आरती की ओर। बोलिए वामन भगवान की, कृष्ण कन्हैया लाल की।
जय जय।
हमारे यजमान जी वामन भगवान का पूजन करेंगे और भगवान का पूजन करके फिर पावन सी आरती का दर्शन।
हो वृंदावन कुंज गलन में, हो वृंदावन कुंज गलन में, हो मेरो मन ले गयो नंद कुमार, वृंदावन कुंज गलन में।
हरि बोल।
हो वृंदावन कुंज गलन में, वृंदावन कुंज गलन में, वृंदावन कुंज गलन में, वृंदावन कुंज गलन में। हो मेरा मन, हो मेरो मन, हो मेरो मन ले गयो नंद कुमार, वृंदावन कुंज गलन में। हो मेरो मन ले गयो नंद कुमार, वृंदावन कुंज गलन में। जय हो।
जय हो।
और कैसी मोहन डारी मेरी सुध बुध बिसरी सारी। यन कैसी मोहन डारी मेरी सुध बुध बिसरी सारी। हो मैं तो, हो मैं तो, हो मैं तो लुट गई बीच बाजार वृंदावन कुंज गलन में। हो मैं तो लुट गई बीच बाजार वृंदावन कुंज गलन में। नैनन में, हो नैनन में श्याम समाए दो, मोहे प्रेम करो लगाए। मेरी नैनन में श्याम समाए दो, मोहे प्रेम करो लगाए दो।
हाँ, बोलिए कृष्ण कन्हैया लाल की आइए आरती।
जय।
श्रीमन्नारायण चरणौ शरणं
मन्नारायण चरणौ शरणं प्रपद्ये श्रीमते नारायणाय नमः।
हरि ओम। ओम चंद्रमा मनसो जात चक्षुः सूर्यो
ओम चंद्रमा दशो जात चक्षुः सूर्यो जायत श्रोत्रं
त्रादवायुश्च प्राणस्य मुखादग्निरजायत।
मन में बसा कर
बसा कर
तेरी मूर्ति
मूर्ति
उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती।
मैं गिरधर आरती। हो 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 आ
मन में बसा कर तेरी मूर्ति उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती।
मन में बसा कर तेरी मूर्ति उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती।
ओ मन में बसा कर तेरी मूर्ति उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती।
मन में बसा कर तेरी मूर्ति उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती।
जय जय।
हो
करुणा करो कष्ट हरो ज्ञान दो भगवन, भव में फंसी नाव मेरी तार दो भगवन।
हो करुणा करो कष्ट हरो ज्ञान दो भगवान, भाव में बसे नाव मेरे तार दो भगवान।
दर्द की दवा तुम्हारे पास है,
दर्द की दवा तुम्हारे पास है।
हाँ जिंदगी दया की है भीख मांगती।
मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारो मैं गिरधर तेरी आरती।
मांगू तुझसे क्या मैं यही सोचूं भगवन, जिंदगी जब तेरे नाम कर दी अर्पण।
मांगो तुझसे क्या मैं यही सोचूं भगवान, जिंदगी जब तेरे नाम कर दी अर्पण।
सब कुछ तेरा कुछ नहीं मेरा,
सब कुछ तेरा कुछ नहीं मेरा।
हाँ चिंता है तुझको प्रभु संसार की।
मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारो मैं गिरधर तेरी आरती।
जिसने तेरा नाम लिया उसके जागे भाग, सोते हुए जीवन से अब तो प्राण जा।
जिसने तेरा नाम लिया उसके जागे भाग, सोते हुए जीवन से अब तो प्राण जाग।
कम है जिंदगी कर लो बंदगी,
कम है जिंदगी कर लो बंदगी।
प्रभु का हाथ हो तो मौत भी न मारती।
मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारो मैं गिरधर तेरी आरती।
वेद तेरी महिमा गाएं, संत करें ध्यान, नारद गुण गान करें छेड़ वीणतान,
वेद तेरी महिमा गाए संत करे ध्यान, नारद गुणगान करे छेड़ वीणता।
भक्त तेरे द्वार करते हैं पुकार,
भक्त तेरे द्वार करते हैं पुकार।
दास अनिरुद्ध तेरी गाए आरती,
मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती। मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेन्द्रहारम सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। मंदारमाला गुणदार गावे कपालमाला चन्द्रशेखराय दिगंबराय जगदिगंबराय नमः शिवाय नमः शिवाय। त्वमेव माता जनता त्वमेव, त्वमेव बन्धो सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरुर्साक्षात् परब्रह्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं वासुदेवं हरे श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं जानकी नायकं रामचन्द्रं भजे।
राम नारायण
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे हरे
राम हरे राम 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 हरे हरे
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
घट घट
बंसी वाले गोकुल के राजा, मेरी अखियां तरस रही अब तो आजा। घट घट बंसी वाले गोकुल के राजा, मेरी अखियां तरस रही अब तो आजा। आजा नंदलाल तरस रहे नैना, आजा गोपाल बरस रहे नैना।
हाँ तरस रहे नैना बरस रहे नैना,
तरस रहे नैना बरस रहे नैना,
तरस रहे नैना बरस रहे नैना,
तरस रहे नैना बरस रहे नैना, आजा गोपाल तरस रहे नैना, कृष्णा
आजा गोपाल तरस गोपाल तरस रहे नैना, गोपाल
राधे कृष्णा हरे हरे।
ओम जलील शीतलिकलमस्वदेवादिवन्धनम आरोग्यार्थयात्माविवन्धनं मंत्रपुष्पाञ्जलि ओम जगनेन जगनमय जन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन्ना ते हलाकं महिमानः सचन्द्र पूर्वे शान्त्याः सन्ति देवाः। ओम नाना सुगंधि पुष्पाणि अथा कालोद्भवानि चा पुष्पाञ्जलिर्मया दत्तो ग्रहाण परमेश्वरा। ओम पुराण पुरुषोत्तमाय नमः। मंत्र पुष्पांजलिं समर्पयामि। धर्म की अधर्म का प्राणियों में विश्व का गौ माता की गौ हत्या सत्य सनातन धर्म की सतगुरुदेव भगवान की Shrimad Bhagwat महापुराण की वृंदावन बिहारी लाल
जय हो, नाश हो, भावना हो, कल्याण हो, जय हो, बंद हो, जय हो, जय हो, जय हो। लाल की जय।
जय जय।
श्री राधे श्याम। लेकर कृष्ण का नाम। जय जय श्री कृष्णा, जय जय श्री कृष्णा, जय जय श्री कृष्णा, जय जय श्री कृष्णा। शरण पड़े की लाज है तुम राखो जगदीश, दोनों भुजा पसार के करो चरण में से। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम, करो कल्याण जय जय राम। आप सभी भक्तों से निवेदन है, प्रातः 9 बजे जिनको भी गुरु दीक्षा लेनी है आप लोग 9 बजे वहां पर पहुंचे और 7 बजे से प्रश्नोत्तरी होगी यहीं पर। जिनको भी प्रश्नोत्तरी में भाग लेना है आप लोग 7 बजे यहां पर पहुंचे। राधे राधे।
श्री राधे राधे श्याम। वे मैनो कर तोरी नंद के लाला, अरज सुन मोरी नंद के लाला। जरा मस्ती के साथ।